Hi guys, welcome back, this is Sanjiv Pandey. आप देख रहे हो eduhap और यहां पर गारंटी दे रहा हूं पहले ही। क्या गारंटी है सर? अगर आपने इस लेक्चर को प्रॉपरली देखा, ठीक है, चाहे आप फिजिक्स आपको अच्छी लगती हो नहीं लगती हो, इस बात की पूरी गारंटी है कि आपको ये चैप्टर समझ में आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा टेक्स्ट बुक के फॉलोअप के बाद आपको कोई रोक नहीं सकेगा इस चैप्टर में। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। प्रॉपरली बेसिक्स के साथ करेंगे। कई बच्चों को इस चैप्टर के अंदर दिक्कत होती है और मैं समझता हूँ, ठीक है, तो इसको हम अच्छे से कर रहे होंगे। ठीक है, थोड़ा लंबा सेशन होगा पर जो मैंने बात बोली है वो चीज़ होने वाली है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। और यहाँ पर शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट। क्या रिक्वेस्ट है? रिक्वेस्ट ये है कि मैं नहीं चाहता हूं कि आप इस चैप्टर, इस इस वीडियो को, जो भी वीडियो जो लोग भी देख रहे हैं, ना ही आपको लाइक करना है और ना ही आपको कमेंट करना है। ठीक है, तो इस वीडियो के लिए मैंने थोड़ा सा अप्रोच ऐसा रखा है कि I don't want any like any comment. तो अगर आप ऐसे भी नॉर्मली भी लाइक कर देते हो तो वो नहीं करना है। ठीक है, कुछ रीज़न है, कुछ अपनी रीज़न है। तो आइए शुरू करते हैं चैप्टर को। So talking about electricity, sir electricity क्या होता है? Electricity ना, it is nothing but it is a study. जब भी तुमको इलेक्ट्रो, इलेक्ट्री ये वर्ड आ जाए, इसका मतलब है चार्ज के बारे में पढ़ने वाले। So electricity is study of charges, study of charges. Okay, charge के बारे में जब भी आप पढ़ोगे तो वो इलेक्ट्रो टर्म आ ही जाएगा। तो इलेक्ट्री का मतलब याद रखना, इलेक्ट्री का मतलब होता है चार्ज। ठीक है, मैं एक रिक्वेस्ट और करूंगा कि आप जब इस चैप्टर को पढ़ रहे हो और चाहते हो कि भाई कहीं से भी कोई चीज मिस ना हो, तो बिल्कुल डिस्ट्रैक्शन फ्री एनवायरनमेंट में इसको समझना और पढ़ने की जरूरत होगी। ठीक है, बिल्कुल कोई नोटिफिकेशन नहीं, जब ऐसा माहौल हो तभी पढ़ना है इस लेक्चर के थ्रू। ठीक है, so electricity is study of charges. ठीक है सर, बढ़िया है। यहां पर देखो, सबसे पहले ना कोई भी चैप्टर को पढ़ने से पहले हमको एक चीज पता होनी चाहिए कि चैप्टर में होने क्या वाला है। ठीक है, पूरा फ्लो जो है ना वो तुमको शुरुआत में पता लग जाएगा और फिर कभी नहीं भूलोगे इस तरीके से हम इसको पढ़ने वाले हैं। ठीक है, so electricity study of charges. अब यहां पर मैं तुमको एक नमूना दिखाता हूं कि this is a glass rod.
तुमने शायद अपने लोअर क्लास में सुना हो कि ग्लास रॉड को सिल्क क्लोथ के ऊपर घर्षण किया जाए, रब किया जाए, तो क्या होता है कि भाई दोनों के ऊपर चार्ज डेवलप हो सकता है। इसमें यह देखा जाता है कि सिल्क जो है, सिल्क का कपड़ा जो है, after that friction, after that rubbing of glass rod, silk के ऊपर आएगा नेगेटिव चार्ज, ग्लास रॉड के ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, मतलब क्या किया हमने, हमने फ्रिक्शन से जो हीट बनी उस हीट की वजह से एक बॉडी से दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ, दैट्स इट। ठीक है, सिर्फ यही नहीं, दो बलून को आपस में रब करो, या जो कंघी होता है या प्लास्टिक का जो स्केल होता है उसको रब करो और पेपर अट्रैक्ट करो। यू तुमने कई लोगों ने वो फिनोमेना देखा होगा, पेपर वहां पर अट्रैक्ट होता है उसमें। सो, वो सारी चीज, ठीक है, दैट इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है, वो एक्चुअली क्या है, वो electro electrostatics is nothing but static electricity, that is static electricity. पर मैं मैं एक चीज और बताऊंगा, फिर मैं स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है वो समझना, ठीक है। सो यहां पर एक साधारण सी सर्किट दिख रही है, भाई वायर है, ये वायर में बल्ब लगा हुआ है, सेल लगा हुआ है, ठीक है। और जब हम इसमें करंट ऑन करते हैं, है ना, सेल प्लस माइनस ऑब्वियसली होता है, आपको पता ही होगा। करंट जैसे ही शुरू होगा इसके अंदर बल्ब जो है वो जल उठेगा, ग्लो हो, होगा। ओके, तो यहां पर क्या देखने को मिल रहा है कि यहां पर लगातार करंट के अंदर, दिखेगा नहीं ऑफ कोर्स, पर यहां पर वायर के अंदर लगातार जो है हम बोलते हैं कि करंट फ्लो हो रहा है। सुना होगा, इन जनरल लैंग्वेज भी सुना होगा कि यहां पर विद्युत धारा जो है वो प्रवाहित हो रही है, जिसकी वजह से ये बल्ब जो है इसमें लाइट एनर्जी आ रही है। Electric energy is converted to light energy, right, ऐसे ही कुछ हो रहा है। सर नहीं, chemical energy of the cell is converted to electric then to light. हाँ भाई ठीक है, जो बोलना है बोलो, पर मैं जो जिस चीज पे फोकस कराना चाहता हूं वो ध्यान से सुनो। मैं जो भी पूरा जितने भी स्लाइड्स में जो चीज मैं ला रहा हूँ, जिस वे में ला रहा हूँ, आपको मतलब ऐसे अज्यूम करके ला रहा हूँ कि भाई अगर आपको कुछ नहीं पता तब भी आप बहुत आसानी से बिल्टअप हो जाएगा। ओके, सो अब यहां पर इन दोनों में क्या फर्क है? इन दोनों में फर्क ये है कि यहां पर भी चार्ज का कंसेप्ट हमने देखा कि भाई रब किया, एक में प्लस एक में माइनस आया। यहां पर भी वायर में भी हम चार्ज का ही कंसेप्ट देख रहे हैं, पर अंतर क्या है कि यहां पर चार्ज एक बार जो भी चार्ज ट्रांसफर हुआ उसके बाद एक प्लस और एक माइनस बन गया। अब कोई चार्ज कांस्टेंट मूविंग नहीं कर रहा, चार्ज यहां पर भी स्टोर हो गया, यहां पर भी स्टोर हो गया। So here charges are at rest, यहां पर चार्ज जो है वो रेस्ट पे है, यहां पर भी प्लस चार्ज जो है वो अभी इस बॉडी में रेस्ट पे है, इधर भी माइनस चार्ज जो एडिशनल आया है वो भी रेस्ट पे है, ठीक है। लेकिन इधर पे हम देख पा रहे हैं कि इस वायर में चार्ज इज इन मोशन, ठीक है, सिर्फ यही नहीं, तुमको पता होगा कि there are electrolytic solutions as well जिसमें से हम करंट पास कर सकते हैं, NaCl का solution in water and what not. ठीक है, तो यहां पर चार्ज मोशन में है, यहां पर चार्ज रेस्ट में है। ये दो डिफरेंट टाइप ऑफ, ये दो टाइप ऑफ Electricity है, याद रखना। जो Electricity मैंने कहा था स्टडी ऑफ चार्जेस है, तो अस-, असल में स्टडी ऑफ चार्जेस यानी Electricity के दो टाइप्स है। ठीक है, and which are those two types? एक है इसमें स्टैटिक Electricity, जिसको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी कहा जाता है हायर क्लास में, static Electricity। Alright sir, Electricity, electro का मतलब तो आपने बताया चार्ज, स्टैटिक का मतलब क्या होता है? स्टैटिक मतलब स्टेशनरी, स्टेशनरी मतलब rest. So what is static Electricity? Study of charges at rest. क्या लिख सकता हूं मैं यहां पर? What is this? Study of charges at rest. ठीक है, चार्ज रेस्ट में है। ये फ्रिक्शनल Electricity जो है ये स्टैटिक कैटेगरी में आती है, जहां पर चार्ज ट्रांसफर होने के बाद they are at rest. ठीक है, study of charges at rest. Okay, जो दूजा वाला है जहां पर हम देख पा रहे हैं कि वायर के अंदर लगातार ये मोशन हो रहा है चार्ज का, क्योंकि हमने सोर्स जो एक सेल जो है कनेक्ट किया है या बैटरी कनेक्ट कर दो। ठीक है, so what is this? Charge motion में है और मोशन के लिए एक टर्म यूज करते हैं करंट। ठीक है, जैसे पानी अगर मोशन में है नदी के अंदर तो उसको बोलते हैं वाटर करंट, है ना। तो वैसे यहां पर ये क्या है, this is charge का करंट यानी इलेक्ट्रिक करंट, यानी कि करंट Electricity के कॉन्सेप्ट में इसको हम पढ़ेंगे। So current Electricity is nothing but क्या है सर? करंट का मतलब है मोशन, सही है। नोट करते जाओगे, लिखते जाओगे, जितना सीरियसली करोगे उतना सही है तुम्हारे लिए। ठीक है, और इलेक्ट्रिक का मतलब हमने अभी देखा था क्या है, charge. So Electricity study of charges, static Electricity study of charges at rest, and now current Electricity is study of charges, study of charges in motion. क्या बात है सर, बढ़िया है। ठीक है, अच्छा, तो इसका मतलब ये है सर, इसका मतलब ये है कि हमको पूरा पढ़ना है, ये भी पढ़ना है, ये भी पढ़ना है टेंथ में, ये तो ज्यादा हो जाएगा ना सर। नहीं, तो अपने को पूरा नहीं पढ़ना है, हम जो है अच्छी बात यह है कि हमको भले चैप्टर का नाम Electricity दिया हो या जो भी हो, ठीक है, हमको पढ़ना है करंट व Electricity, यानी और वो भी कौन सा वाला, वायर के अंदर से करंट कैसा फ्लो होता है, क्या है, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन, सब कुछ यहाँ पर हम, बैटरी सेल, सब कुछ यहाँ पर हम समझेंगे। So we are not going to study this, ये आगे कक्षा में पढ़ी जाएगी चीजें, ठीक है, डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास में, ठीक है, टेंथ एनसीईआरटी के हिसाब से कहा कह रहे हैं हम, हम पढ़ रहे हैं करंट Electricity। और जो भी स्टेट बोर्ड के भी बच्चे हैं जिनका चैप्टर इसके कंटेक्स्ट में है, आप सभी के लिए ये लागू होता है, ठीक है। सो दिस इज योर, समझ में आ गया कि हमको पढ़ना क्या है। ओके, अच्छा अभी कुछ बात समझो, बात क्या समझनी है कि सर आपने जो फिनोमेना बताया वहां पर एक शंका आ गई, वहां पर एक डाउट आ गया। क्या डाउट आ गया कि वो आपने कहा कि भाई प्लास्टिक का जो स्केल होता है, जो रूलर स्केल होता है, उसको हम रब करें अगर और फिर पेपर के पास लाएं तो पेपर अट्रैक्ट होता है। सर मेटल की स्केल में क्यों नहीं होता, स्टील की स्केल अगर रब करें तो उस केस में क्यों नहीं हो रहा? सिंपल सी बात है, अगर मेटल की, मान लो ये मेटल का स्केल है, इसको मैं रब कर रहा हूं तो क्या होगा, चार्ज रिफ्लेक्शन से मान लो ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन्स हुए भी तो वो क्या होगा, वो एक कॉर्नर पे रहेगा क्या? नहीं, क्योंकि उसकी खूबी क्या है कि वो फ्लो करा देगा, पूरा चार्ज को यूनिफॉर्मली फ्लो करा देगा। हम कंडक्टर इंसुलेटर के बारे में आगे सीखने वाले, ठीक है। तो मतलब इसका, इसका इससे ये समझो कि ऐसा अगर तुमको ये पूछा जाए कि हाँ चार्जेस का फिनोमेना समझना है तो हम कंडक्टर को यूज करें या इंसुलेटर को, तो ये चीज गलत हो जाएगी, क्योंकि चार्जेस का फिनोमेना इंसुलेटर में भी हम देखते हैं, वहां पर कौन सा स्टैटिक Electricity वाला फिनोमेना। तो यहां पर जो चीजें आएगी, जब भी देखो ग्लास हो गया, सिल्क हो गया, यहां पर जो चीजें तुम स्टडी करते हो स्टैटिक Electricity में, वो सब कौन सी होती हैं, poor conductors, they are also called insulators, जो चार्ज को अपने अंदर से फ्लो नहीं करा सकती, इंसुलेटर्स के बारे में। तो स्टैटिक Electricity में जो डेप्थ कंसेप्ट है वो इंसुलेटर्स के बारे में पढ़ा जाता है, ठीक है। वेराज करंट Electricity में ज्यादा ताल्लुक किससे होगा, यहां पर हम पढ़ेंगे कंडक्टर्स के बारे में, जो करंट को अपने अंदर से आसानी से फ्लो होने देते हैं। पर इसका यह मतलब नहीं कि चार्ज जो है वो सिर्फ कंडक्टर की कहानी है, इंसुलेटर की भी है, वो आपने समझ लिया। इंसुलेटर का भी बहुत इंपॉर्टेंस है करंट Electricity में, आगे मैं दो स्लाइड बाद आपको पता लग जाएगा, ठीक है। अब पहले इंसुलेटर्स और कंडक्टर्स थोड़े से एग्जांपल समझ लो। जैसे यहां पर देखो गोल्ड दिया है, वाटर दिया है, कॉपर दिया है, रबर दिया है, ग्लास दिया है, वुड दिया है। अब इसमें से मैं अगर कहूं कि भाई ये नॉर्मल टैप वाटर है, this is not a distilled water, ठीक है, नॉर्मल वाटर है, तो ऐसे में ये जो शुरू के तीन हैं वो किस कैटेगरी में फॉल होंगे और बाद के तीन किस कैटेगरी में फॉल होंगे। शुरुआत हो गई है चैप्टर की, और याद रखना कि हम ज्यादा करके हम यहाँ पर Static electricity we are not studying. हम यहाँ पर हमारा चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी, तो समझो यहाँ से चैप्टर की तुम्हारी एक्चुअल शुरुआत हो रही है, ठीक है। सो इसमें शुरू के तीन देखो, गोल्ड है, ठीक है, नॉर्मल वाटर है, टैप वाटर नॉर्मल, ठीक है, कॉपर अगेन अ मेटल, ये सब क्या है, ये they are good conductors of electricity, they are conductors in general, उनको उनको कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहेंगे। वेराइज रबर हो गया, ग्लास हो गया, वुड हो गया, सिल्क हो गया अपना, ठीक है, इसके अलावा ग्लिसरीन हो गया, अल्कोहल हो गया, ठीक है, या डिस्टिल्ड वाटर हो गया for the matter of fact, ये सब इस कैटेगरी में आएगा। They are not conducting electricity या they are very poor conductors of electricity, they are called insulators, ठीक है। तो यहां पर आप इसका अंतर समझ लेना, अंतर समझ लेना क्या है कि यहां पर मैं लिख दूंगा कंडक्टर्स और यहां पर लिख दूंगा मैं इंसुलेटर्स, सही है। कंडक्टर्स क्या हैं sir? Conductors are the materials which allow electric current to flow through them या charges to flow through them. अपने हिसाब से डेफिनेशन लिख सकते हो, कोई इसमें इतना बहुत टेक्निकलिटी नहीं। मटेरियल्स या सब्सटेंसेस, मटेरियल्स या फिर substances that allow, that allow charges to flow through them, flow through them. Allow, that easily allow भी लिख सकते हो, that easily allow charges to flow through them. और इंसुलेटर्स क्या होंगे sir? Material that do not allow charges to flow through them easily, they are called insulators. Examples तुम्हारे सामने हैं। अब देखो मैंने कहा था इंसुलेटर की भी अपनी इंपॉर्टेंस होती है। जब तुम वायर्स, है ना, घरों में इतने सारे वायर लगे होते हैं और हमारे स्टूडियो में तो बहुत वायर होते हैं, तो वायर में करंट फ्लो होता है, ये अपने को पता है, हाँ ये मेटल का कॉपर का वायर है, बढ़िया सा करंट फ्लो होता है इसके अंदर से, कंडक्टर है ये। पर ये सोचो कितना भयंकर होता अगर उसके ऊपर ये इंसुलेटर ना होता, अगर ये कवरिंग नहीं होती प्लास्टिक की, पीवीसी की, तो ये झटका हमको बहुत जबरदस्त मारता। मारता कि नहीं मारता भाई? ठीक है, कहीं भी तुम यहाँ कंप्यूटर टच करते, ठीक है, कहीं वायर एक्सीडेंटली टच होता, माइक मेरे ऐसे कांटेक्ट में आता, तो जानलेवा है भाई, करंट कोई मजाक की चीज नहीं है, खेलने की चीज नहीं है। सो कंडक्टर की जितनी इंपॉर्टेंस है भैया, इंसुलेटर की भी उतनी इंपॉर्टेंस आ गई, ठीक है। बट जैसा कि मैंने कहा कि हमारा चैप्टर कंफाइंड रहेगा मेटल्स के अंदर करंट फ्लो और उसी करंट के कंसेप्ट को आगे बढ़ाते हुए, ठीक है। तो let's let's move ahead and अब हमको ये समझना बहुत जरूरी है चैप्टर के अंदर, Electricity के अंदर भाई करंट के बारे में, चार्ज के बारे में या पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज के बारे में पढ़ने से पहले ये समझना बहुत जरूरी है कि जो मेटल्स होते हैं सर, आपने ये तो बहुत आसानी से कह दिया कि मेटल्स जो है वो कंडक्टर्स वाली कैटेगरी में आते हैं, पर मेटल्स में ऐसा क्या है कि वो करंट को कंडक्ट कर पाते हैं और नॉन मेटल्स में ऐसा क्या है कि वो नहीं कर पाते। हालांकि एक नॉन मेटल ऐसा है जो कंडक्ट करता है, you know metals non metals में पढ़ा है तुमने, कौन सा है वो? यस it is, नहीं कमेंट नहीं करना है, इट इज ग्रेफाइट, ठीक है, मैं बता रहा हूं वो है ग्रेफाइट। ओके, सो मेटल्स में क्या है कि वो they are good conductors of electricity या दे कंडक्ट Electricity. तो ये समझना पहले जरूरी है कि भाई गुड कंडक्टर्स ऑफ Electricity बनने के लिए क्या क्राइटेरिया है, ठीक है। जैसे कि भारत में चुनाव लड़ने के लिए कुछ क्राइटेरिया है ना, जिसको फुलफिल करना जरूरी है, है ना। कोई भी आके बस यहाँ से डिसाइड किया किसी ने, पाकिस्तान में किसी ने डिसाइड किया, इमरान खान ने, कि मैं भारत से इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनना चाहता हूँ, यहाँ तरक्की ज़्यादा हो रही हो सकता है, नॉट पॉसिबल, ठीक है। या हम सोचे कि भाई हम कहीं और जाके, यहाँ पे बहुत कंपटीशन है, हम बनेंगे यूएस में जाके हम प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ लेते हैं, तो कुछ तो क्राइटेरिया होता होगा। तो यहाँ पर भी जो मेटल्स हैं उनको Electricity कंडक्ट अगर करनी है तो मतलब कोई भी चीज गुड कंडक्टर कब बनेगा जो उसमें कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करेगा। तो क्राइटेरिया ये दिया हुआ है आपको, for any material to to be good conductor of electricity, for any material to be good conductor of electricity they must possess free charge carriers. सिर्फ उसके अंदर चार्ज तो दुनिया में हर चीज के अंदर होता है ना, क्योंकि हर चीज एटम से बनी है, एटम में प्रोटॉन भी है पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन भी है नेगेटिव चार्ज, ठीक है। पर सिर्फ चार्ज के होने भर से काम नहीं चलेगा, charge must be free to move. Free charge carrier का होना बहुत जरूरत जरूरी है, ठीक है। यही डिफरेंस आता है कि भाई कुछ सॉल्यूशंस ऐसे होते हैं which are not conductors of electricity, जैसे कि मैंने बताया ग्लिसरीन है, अल्कोहल है, they do not conduct electricity, even distilled water. पर वही अगर इंप्योरिटी आ जाए या ऐसे मटेरियल जिस मान लो पानी के अंदर हमने नमक डाल दिया या एचसीएल का सोल्यूशन या कोई बेस का सोल्यूशन, ठीक है, वो they are called electrolytic solutions, क्योंकि उसके अंदर पॉजिटिव नेगेटिव आयंस होते हैं and which are free to move, आपस में जुड़े हुए नहीं, प्लस अलग घूम रहा है, माइनस अलग। तो फ्री चार्ज कैरियर्स का होना बहुत बहुत जरूरी कंडीशन है, कोई भी चीज गुड कंडक्टर तभी बन सकती है। अब मेरे को एक्चुअली क्या प्रूव करना है कि भाई मेटल में कुछ तो फ्री चार्ज है, फ्री चार्ज किसी ना किसी फॉर्म में है, तो वही हम यहां पर देखने जा रहे हैं। आइए समझते हैं कि भाई ये क्या है। ये बढ़िया सा एटम है, ये मेटल का एटम है। एटम तुमको पता ना कैसा दिखता है, बीच में रहता है न्यूक्लियस, उसमें प्रोटॉन न्यूट्रॉन रहते हैं और साइड में ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा होता है। ये घूम रहा है भाई, घूम रहा है, घूम नहीं रहा है, घुमाओ घुमाओ, ए घुमाओ, घूम गया। तो देखिए कैसा बढ़िया घूम रहा है, यह इलेक्ट्रॉन माइनस वाला इलेक्ट्रॉन घूम रहा है प्रोटॉन के अराउंड में। और तुमको ये भी पता होना चाहिए कि घूमता काहे है, ये निकल के भाग क्यों नहीं जाता। तो भाई इस माइनस को प्लस जो है वो अट्रैक्ट कर रहा है, बराबर ना। जो जो न्यूक्लियस है which is having protons, neutrons तो खैर न्यूट्रल है, पर प्रोटॉन्स ही हैं जो पॉजिटिव सेंटर है, न्यूक्लियस इज ओवरऑल पॉजिटिव, तो पॉजिटिव सेंटर ही है जो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखे हुए है, और इस वजह से एक सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं लाता मैं इस कंसेप्ट को, ठीक है। तो आप ये समझो कि इसलिए ये छोड़ के नहीं भाग जा रहा है, इसी इर्द गिर्द घूम रहे हैं। जैसे सन, सोलार सिस्टम में सन के अराउंड में प्लैनेट्स घूमते हैं, वहां पर कौन सा पुल होता है towards the centre, that is the gravitational pull. यहाँ पर electrostatic force of between opposite charges, और जिस वजह से ये इलेक्ट्रॉन जो है ऐसा घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है। अच्छी बात है सर, घूमने दो ना, क्या दिक्कत है, हमको क्या चाहिए था फ्री इलेक्ट्रॉन या फ्री चार्ज कैरियर। क्या यहाँ पर कोई कोई चार्ज फ्री है? ये तो सब काम पे लगे हुए हैं। फ्री हो सकता है, कैसे हो सकता है सर? अब इसको ना थोड़ा सा फिजिकल दुनिया के हिसाब से समझो कि मान लो ये शर्मा जी की, शर्मा जी का परिवार है, और शर्मा जी जो हैं उन्होंने, शर्मा जी बहुत कई बार बदनाम हो गए, तो हम शर्मा जी नहीं लेते, हमने बहुत आ, कई बार शर्मा जी का नाम लिया। यहाँ पर हम लेते हैं अय्यर। तो मान लो अय्यर, वैसे तो जेठालाल वाले अय्यर में उनको बेबी नहीं है, पर मान लो अय्यर नहीं है, ये जो अय्यर है यहाँ पर बहुत सारा बच्चा जो है उनको हो गया, ठीक है। ये सब उनके बाल बुतरू है, इतने सारे बच्चे, ये उनका फैमिली है, ठीक है। अब अय्यर और उनकी बीवी है तो दो लोग ही है ना, इतने बच्चे कैसे संभाल पाएंगे? मान लो कंपाउंड में बच्चे खेल रहे हैं, इतने बच्चे इस पे ध्यान गया, इस ये इसने सुसु किया, उसने पॉटी किया, उसी में ध्यान लगाते लगाते उसने मस्ती किया, आपस में कुछ लड़ गए, तो ये जो कपल हैं, पति पत्नी है, ये उनको संभालने में ऐसे खो जाते हैं कि कई बार एक आध जो मान लो सबसे बड़ा वाला बच्चा जो है ना, जो थोड़ा सा माँ बाप से थोड़ा सा दूर रहता है, पता है तुमको कि छोटे बच्चे ज़्यादा माँ बाप से क्लोज रहते हैं, तो एक आध जो दूर रहता है वो क्या हो जाता है कि वो ध्यान से निकल जाता है और वो कंपाउंड से बाहर निकल गया और खेलने निकल गया, पता ही नहीं चला। ये लोग मना कर रहे थे भाई बाहर मत जाना, हमको काउंटिंग में दिक्कत होती, निकल गया, पता ही नहीं चला। सही बात। तो बोल वही लॉजिक यहाँ लगाओ कि यहाँ पर जो बाहर खेल रहा है, जो थोड़ा सा जो माँ बाप के प्रभाव से दूर है, अब वो क्या हो गया, वो दूर निकल गया। देखो टॉइंग, और बाकी इलेक्ट्रॉन तो यहाँ काम, बाकी बच्चे तो यहाँ बराबर कंपाउंड में खेल रहे हैं, एक बच्चा फ्री हो गया और अब जाके वो बढ़िया नुक्कड़ में जाके और मस्ती कर रहा है बहुत, है ना, शरारत कर रहा है बहुत ज्यादा। तो ये वाला अब हम बातें फिर से कंसेप्ट में, तो हमारे मेटल के एटम में से जो लूजली बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है, जो बाहरी इलेक्ट्रॉन है, देयर आर चांसेस, क्योंकि वो इतना ज्यादा दूर है न्यूक्लियस से कि वो फोर्स थोड़ा कम पड़ जाए और इसलिए वो एस्केप आउट हो जाए, बाहर स्लिप हो जाए, बाहर जंप आउट हो जाए, और ऐसे इलेक्ट्रॉन को हम कहते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। अब देखो ये चार्ज है कि नहीं है, यस माइनस चार्ज वाला है, ये चार्ज फ्री भी हो चुका है। तो मेटल के वायर में अगर एक एटम से मान लो एक इलेक्ट्रॉन में निकला तो देर आर करोड़ों एटम्स, तो करोड़ों फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है, अगर एक एटम से एक इलेक्ट्रॉन में निकला तो। तो ऐस, इस वजह से फ्री चार्ज कैरियर्स का एग्जिस्टेंस मेटल्स में आ जाता है। तुम बोलो सर मेटल्स में क्यों होता है, नॉन मेटल्स में क्यों नहीं होता? तो जैसे मैंने बताया अय्यर का परिवार बड़ा था, ठीक है, मान लो ये नायर, ठीक है, या कोई और, ठीक है, किसी भी कम्युनिटी की बात नहीं करते, कोई और, कोई और परिवार, तो ये जो है छोटा परिवार, मान लो ये मैंने ज्यादा इलेक्ट्रॉन दिखा दिए, ज्यादा बच्चे दिखा दिए और कम दिखा दो, ठीक है, या ये समझ लो कि नॉन मेटल्स में क्या होता है कि because the atomic size is small, atom का साइज छोटा होने की वजह से न्यूक्लियस अच्छे से सारे इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड कर पा रहा है and there is no scope of electron to jump out of the orbit because of the smaller size, because of that good affection, ठीक है, गुड अट्रैक्शन, और इस वजह से यहां पर नेग्लिजिबल इलेक्ट्रॉन्स ही फ्री हो पाएंगे, और जिस वजह से नॉन मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, फ्री चार्ज कैरियर्स नहीं है, इसलिए वो गुड कंडक्टर्स नहीं बन पाएगा। सर ग्रेफाइट में क्यों हो पाता है, ये तुम कार्बन कंपाउंड वाले चैप्टर में सीख रहे होगे। तो फिलहाल समझ में आया, मेटल के एटम की साइज बड़ी है, so the most loosely bonded electron most of the time they jump out of the orbit and they become free electron, and these free electrons become the free charge carrier, act as a free charge carrier for the conduction of electricity in case of metals. Non metals में ऐसा नहीं हो रहा होता है, ठीक है। तो आप ये बात समझ लेना कि जो मेटल के एटम्स होते हैं they are relatively larger than non metal का एटम, ठीक है। और अगर ये बात है कि भाई मेटल के एक एटम में से मान लो एक इलेक्ट्रॉन भी निकला, तो मैंने बताया था कि सोचो कितने सारे इलेक्ट्रॉन वायर में हो जाएंगे। तो सपोज ये मेटल का वायर है, सपोज ये मेटल का वायर है किसी भी मेटल का, तो यहां पर देखो कितने सारे, अब मैं सिर्फ मैं इसमें एटम्स नहीं दिखा रहा, ठीक है, अब मैं सिर्फ फ्री इलेक्ट्रॉन्स दिखा रहा हूं, ठीक है। अब इनको सिर्फ इलेक्ट्रॉन का भी नहीं बोलना, इनको बोलना फ्री इलेक्ट्रॉन। तो इतने मान लो मैंने बहुत कम दिखाया, इतने सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, है ना। अब मान लो ये बच्चा कंपाउंड से बाहर चला गया, कहीं भी जाए क्या फर्क पड़ता है, किसी के इन्फ्लुएंस में गया, कहीं कहीं थोड़ी जा रहा है कि हाँ भाई मुझे कहीं मंजिल पे जाना है, वो तो बस घूमेगा भटकेगा, यहाँ वहां जा रहा है टुई टुई टुई, यहाँ वहां जा रहा है टुई टुई। तो actually these electrons they don't have any particular direction, they move randomly, ठीक है। नी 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 नी, है ना। अरे कोई काम ही नहीं है, छुट्टी लग गई दिवाली की मान लो, है ना, तो आ, उस हिसाब से ये आराम से कहीं भी घूम रहे हैं। तो दीज, इसको ऐसे मोशन को बोलते हैं रैंडम मोशन। तो हमको क्या याद रखना है, एक चीज याद रखनी है कि मेटल के वायर में एटम के अलावा और क्या है, free electrons. Free electrons are जिम्मेदार फॉर द करंट, वो आगे देखेंगे अपन। अभी फिलहाल जब कोई बाहरी ताकत नहीं है, जब कोई सेल बैटरी नहीं लगा, ऐसे में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है they move randomly, they have random motion. So what is the pattern of motion of the free electron when cell is not connected? जब सेल नहीं कनेक्टेड है तो फ्री इलेक्ट्रॉन का पैटर्न क्या है भाई, वो रैंडमली मूव कर रहे हैं, कभी ल ल ल ल ल, कभी ल ल ल ल ल ल ल ल ल ल, ठीक है। So they have random motion. So random motion of free electron ये हमने समझ लिया। अब कहानी ये है कि मान लो जब सेल कनेक्टेड नहीं है तो रैंडम मोशन, और जब सेल कनेक्ट होगा तो सर करंट आएगा ना, आएगा ना, किस वजह से आएगा, उसी फ्री इलेक्ट्रॉन का एक पर्टिकुलर मोशन आ जाएगा, अब रैंडम मोशन नहीं रहेगा। So that electron will be moving in certain direction. क्या डायरेक्शन होगा यार समझो, एक छोटी सी बात पहले समझो, फिर तुमको ये कहानी बहुत बढ़िया समझ में आएगी। सपोज दिस इज वायर, मान लो ये वायर है, बहुत जूम करके दिखा रहा हूं मैं, ठीक है, और इसमें वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, two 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 two, सब electron free electrons obviously minus charge negative charge के, है ना। सो फिलहाल रैंडम मोशन है ना, रैंडम मोशन मतलब क्या, कोई इधर कोई इधर, कोई ऊपर कोई नीचे, कोई आजू कोई बाजू, कोई इधर कोई उधर, है ना, यही तरह का मोशन है। There is no net flow. Net flow होता तो भैया करंट कहते हैं, ये तो रैंडम मोशन है, सही है। अब क्या होगा कि मान लो कि मैंने क्या किया, मैंने यहां पर एक बढ़िया सा बड़ा सा माइनस चार्ज रख दिया, बड़ा सा माइनस चार्ज यहां पर रख दिया और एक बड़ा सा प्लस चार्ज यहां रख दिया। क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन, जो फ्री इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन कर रहे थे, अब उनका हाल क्या होगा कि वो इलेक्ट्रॉन, तुमको पता है ना अपोजिट चार्ज हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और लाइक चार्ज रिपेल करते हैं, पता ना बेसिक रूल। तो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन हैं जो रैंडम मोशन कर रहे थे, अब वो इस माइनस से दूर भागेंगे, क्योंकि ये उसको क्या करेगा, ये उसको लतेड़ेगा, ये उसको रिपेल करेगा, बोलेगा भाग यहां से, तुम मेरे जैसा ये भाग यहां से, तू सेम जेंडर। सो इसको लाइक चार्ज रिपेल, ठीक है। सो ये लाइक चार्ज रिपेल कर रहा है। दुनिया में लॉ ऑफ अट्रैक्शन हमेशा अपोजिट के लिए होता है, है ना, जनरल ट्रेंड यही है। आह, दिल पे दर्द हो रहा है देखो। और ये जो प्लस है ये क्या करेगा, ये माइनस को अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट, तो ये इस माइनस को अट्रैक्ट करेगा। समझ में आ रहा है? तो यानी जब तुम सेल लगाओगे, कहानी यही है कि जब तुम सेल लगाओगे तो सेल का एक बड़ा डंडा और एक छोटा डंडा, बड़ा डंडा प्लस छोटा डंडा माइनस, तो जब ऐसे तुम वायर के अराउंड में लगाओगे तो सेल का जो प्लस है वो अपनी तरफ सारे इलेक्ट्रॉन को मंगाएगा, आजा भाई आजा आजा आजा, और सेल का जो माइनस है वो लेगा भाग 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 मिलका भाग, यहां से इलेक्ट्रॉन का एक सर्टेन डायरेक्शन हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन माइनस से भाग रहा होगा और किसके प्यार में पड़ रहा होगा, प्लस के। So these electron, free electron will be moving in this direction. भाई करंट आ गया। सोचा समझा क्यों यहां पर फ्री चार्ज जरूरी थे, तभी तो ये मोशन हो पाएगा और तभी तो करंट हो पाएगा। तो इसी कहानी को विस्तार में थोड़ा सा देख लो। Without cell what is the happening, happening the happening is the is the कि यहां पर इलेक्ट्रॉन जो है वो डिस्को डांस कर रहे हैं, D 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 D, है ना, कहीं भी जा रहे हैं आ रहे हैं, कोई रोक टोक नहीं। और जब so these are the free electrons, random motion of the free electron. लेकिन जब कहानी जो है बदली, जब अपन ने सेल लगा दिया, तो सेल लगा दिया तो electron, electron will be doing what, electron will be having a certain direction, because cell का जो प्लस है वो इलेक्ट्रॉन को बोलता है आजा आजा, अट्रैक्ट कर रहा है इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, बराबर। और ये जो माइनस है, जो माइनस ऑफ द सेल है, वो क्या कर रहा है, वो रिपेल कर रहा है, वो बोल रहा है जा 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 जा, यहां पर रिपल्शन हो रहा है। सही बात है। यहां तक कहानी, यहां तक प्रोसेस कर लो, पहले दिमाग में प्रोसेस कर लो इसको, ठीक है। तुम प्रोसेस करो, तब तक हम पानी पीते हैं। हजम करो, हजम करो, ज्यादा लोड हो जाता है वो, है ना।
ऑल राइट, अब ये बात समझ आ गई सर कि हम पढ़ रहे हैं करंट Electricity यानी Electricity इन मोशन। हमने ये भी समझा कि कंडक्टर और इंसुलेटर में क्या अंतर है। कंडक्टर वो सब्सटेंसेस होते हैं जो अपने अंदर से इजीली चार्ज को फ्लो होने देते हैं, they allow charges to flow through them are conductors, जैसे मेटल्स। और जो फ्लो होने आसानी से नहीं देते दे आर द इंसुलेटर्स, जैसे नॉन मेटल्स, जैसे ग्लास, जैसे प्लास्टिक, ठीक है। और इसमें हमने ये भी समझा अभी तक कि जो मेटल है उसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स का एग्जिस्टेंस होने की वजह से the free electrons act as a free charge carriers. जब सेल नहीं लगा है तो दे डू रैंडम मोशन, जब सेल लगा है तो माइनस से प्लस की तरफ ये इलेक्ट्रॉनिक मोशन हो रहा होता है। इलेक्ट्रॉनिक मोशन को मैं इलेक्ट्रॉनिक करंट भी कह देता हूं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक करंट हो रहा होता है। अब ना मैंने बोला इलेक्ट्रॉनिक करंट, यहां आ गया कन्वेंशनल करंट, ये क्या पंगा है sir? Now what is the difference between the electron का करंट, इलेक्ट्रॉन का motion and the conventional current? Convention का मतलब जो, जो कि अज्यूम किया गया है, जिसको एज अ स्टैंडर्ड माना गया है। और अज्यूम पता क्या किया है हमने? अभी ये सीखा कि जो सेल होता है, है ना, अगर हमने सर्किट में ऐसे सेल लगा दिया तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं सर, वो इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां जाते हैं? Those electrons they move from minus of the cell, है ना, माइनस ऑफ द सेल से मूव करके और वो किस डायरेक्शन में जा रहे होते हैं? They go to plus of the cell. तो ये इलेक्ट्रॉन का जो मोशन है इसको मैं कह देता हूं electronic, electronic current, electronic current, ठीक है। पर ये इलेक्ट्रॉन की थ्योरी जो मैंने तुमको समझाई ये बहुत बाद में डिस्कवर हुई, पता है, ये बहुत बाद में डिस्कवर हुई, जे जे थॉम्सन और सारा। पर करंट के बारे में तो यार बहुत 600 बीसी से करंट मैग्नेटिज्म के बारे में जाना जा रहा है। तो यहां पर करंट के बारे में जो कॉन्सेप्ट है वो जब डिफाइन किया जा रहा था पहले भी, तो ये माना गया कि भाई प्लस से माइनस की तरफ, positive is always high, plus positive terminal को हाई माना गया, हाई पोटेंशियल माना गया, और नेगेटिव को लो माना गया। और दुनिया में सब चीजें हाई से लो में होती है। पानी भी पहाड़ से जमीन पे, है ना, ऊपर से नीचे आ रहा होता है, पानी भी हायर लेवल से लोअर लेवल में जाता है, हीट भी हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में ट्रांसफर होती है। तो नेचुरल फ्लो जो है वो हमेशा हाई से लो की तरफ होता है। तो उस वक्त जब इलेक्ट्रॉन का कंसेप्ट नहीं था, उस वक्त क्या अज्यूम किया गया कि भाई पॉजिटिव तो हाई होता है ना, तो इससे यहां पर करंट फ्लो होता होगा। तो जो पहले से एक स्टैंडर्ड अज्यूम किया गया, डॉक्यूमेंटेशन बनाया गया, वो प्लस से माइनस की तरफ करंट का डायरेक्शन, ये आई का मतलब करंट का सिंबल है, तो जो कन्वेंशनल करंट, तो हम जब भी हम सर्किट में जब भी दिखाएंगे तो हम करंट का डायरेक्शन दिखाएंगे, कन्वेंशनल करंट का, we will not show electron का डायरेक्शन, ठीक है। तो इसको तुम ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर कोई हाइपोथेटिकल पॉजिटिव चार्ज होता, जैसे इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जा रहा है, तो अगर पॉजिटिव चार्ज होता तो वो प्लस से माइनस जाता। तो ये थ्योरी से कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन, सर हम, हम रीजन क्या लिखेंगे एग्जाम में अगर ऐसा आया तो आप ये लिख सकते हो, the direction of conventional current is taken opposite to that of electronic current because conventional current, uh, it is assumed that if an hypo-, hypothetical positive charge would have been there, अगर वो होता तो plus it would have moved from positive of the, uh, terminal of the cell to negative terminal of the cell through the wire, ठीक है। And since it is assumed way ahead of discovery, way before, ठीक है, of discovery of electron, electron के डिस्कवरी होने से बहुत पहले ये कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन अज्यूम किया गया था, उसको डॉक्यूमेंटेशन इतना हो गया कि उसको चेंज नहीं किया गया और उसी को मान लिया गया, और इसी वजह से now we will, we will have this, हमारे दिमाग में ये क्लैरिटी आ गई कि भले ही हम करंट का डायरेक्शन प्लस से माइनस दिखाते हैं, है ना, भले ही करंट का डायरेक्शन प्लस से माइनस दिखाते हैं, है ना, this we show the direction of current, पर इलेक्ट्रॉन असल में माइनस से प्लस की तरफ जाता है और वही कॉन्सेप्ट करंट का जन्म, करंट को जन्म देता है। तो हमको अंदर की माइक्रोस्कोपिक कहानी पता है, पर हम अब से याद रखना कौन सा डायरेक्शन हम यूज किया करेंगे, हम इस आई वाले डायरेक्शन को, हम इस कर, जो पॉजिटिव से नेगेटिव वाला डायरेक्शन हम करंट के लिए दिखाया करेंगे, याद रखो। तो ये जो डायरेक्शन है इसी को कन्वेंशनल, कन्वेंशनल मतलब जो साइन कन्वेंशन होता है ना, जैसे अज्यूम किया गया, जो हमेशा उसको उसी को हम अज्यूम करेंगे। सो कन्वेंशनल करंट जो है जिसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, उसका डायरेक्शन प्लस से माइनस, ठीक है। So direction of conventional current is take assumed from plus to minus. क्यों? मैंने जैसे बताया कि भाई हर चीज दुनिया में, जैसे मान लो ये हॉट बॉडी, ये कोल्ड बॉडी, तो हीट कहाँ से कहाँ फ्लो करती है हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में। हवाएं भी कहाँ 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 से कहाँ हवा भी फ्लो करती है, from high pressure zone to low pressure, geography में पढ़ा होगा तुमने, तो उसी कॉन्सेप्ट से इसको माना गया। ऑस्मोसिस भी तुमको पता होगा, हाई से लो में ऑस्मोसिस डिफ्यूजन है ना। ओके, तो इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे सर? इतना तो पढ़ लिया और क्या पढ़ेंगे? तुमको याद है नाइन्थ में नाइन्थ में तुमने जब भी फिजिक्स का चैप्टर पढ़ा तो ना उसमें तुमने ना फिजिकल क्वांटिटीज जरूर पढ़े वहां पर, जो भी चीजें मेजर हो सकती है उसको उस टॉपिक के अंदर। जैसे कि जब तुम मोशन चैप्टर पढ़ रहे थे तो तुमने वहां पर speed, velocity, distance, direction, acceleration, ये सारी चीजें पढ़ी। जब तुम force and laws of motion पढ़ रहे थे तो वहां पर तुमने force, gravity, acceleration due to gravity, तो यहाँ वहां पर भी तुमने मोमेंटम, तो ये सब क्या होता है, जो भी मेजरेबल क्वांटिटीज उनको फिजिकल क्वांटिटीज बोलते हैं। तो फिजिक्स जब भी पढ़ोगे तो वहां की फिजिकल क्वांटिटीज भी पढ़ोगे। और सिर्फ फिजिकल क्वांटिटी क्यों, जब तुम तुमने स्पीड पढ़ा या वेलोसिटी पढ़ा तो तुमने उसका सिंबल देखा क्या होता है, वो स्केलर है कि वेक्टर है, वो एसआई यूनिट है, उसका एसआई यूनिट क्या है, सीजीएस यूनिट क्या है, वो सब लिखा तुमने। तो यहाँ पर भी नॉट सीजीएस बट यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, उसका सिंबल, उसका एसआई यूनिट, ये पढ़ना जरूरी है क्योंकि न्यूमेरिकल जब आएंगे तो वो सब चीज़ें पता होनी चाहिए। तो वो कॉन्सेप्ट क्या है, फिजिकल क्वांटिटी का डेफिनेशन, ठीक है, उसका यूनिट्स को अगर मेजर करेंगे तो क्या डिवाइस से मेजर करेंगे, वो सारी चीज़ें हम देख रहे होंगे। So what all physical quantities you are going to study, यहाँ पर कौन सी कौन सी फिजिकल क्वांटिटीज आप जो है पढ़ रहे होगे, तो आप देख लो। यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में पढ़ोगे, यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पढ़ोगे, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस, तुम काफी पोटेंशियल डिफरेंस को किस नाम से जाना जाता है, यहाँ पर वोल्टेज के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। सो करंट चार्ज हो गया, करंट हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस हो गया, ठीक है, रेजिस्टेंस हो गया, रेजिस्टिविटी हो गया, ठीक है, हीट हीट जनरेटेड, हीट वाला कंसेप्ट और उसके बाद पावर वाला कंसेप्ट जो है वो पढ़ रहे होगे, ठीक है। तो बेसिकली आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर दिख छह रहा है पर असल में सात है क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस ही जोड़ दिया मैंने इसको। So there are in all seven physical quantities जो मेजोरिटी वे में तुम यहाँ पर पढ़ रहे होगे, ध्यान कर लो। सबसे सिंपल, सबसे पहले बेसिक वाला चार्ज है, चार्ज के बाद आएगा करंट, करंट के बाद हम पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस के बाद रेजिस्टेंस, उसके बाद रेजिस्टिविटी, उसके बाद हीट जनरेटर, उसके बाद पावर, ठीक है। सो सेवन क्वांटिटीज आसानी से पढ़ेंगे, बहुत इजीली। और ये पढ़ने के दौरान ही, अलग से नहीं है, इनको पढ़ने के समय ही इन्हीं के बीच बीच में से कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स निकलते जाएंगे, कुछ लॉज हो सकते हैं, जैसे ओम्स लॉ, ये बहुत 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 सिंपल सा है पर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे चैप्टर को ये चलाता है, ठीक है। तो Ohm's law, Joule's law of heating, ठीक है, ये सब इसी के अंदर, जब हम हीट जनरेटर पढ़ेंगे तो जूल्स लॉ आ जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस रेजिस्टेंस के बीच में से ओम्स लॉ निकल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा application of heating effect of electric current, उसी हीटिंग इफेक्ट में भाई कुछ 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 डिवाइस, इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, कैसे चलता है वो हम देखेंगे। तो बस इतना ही चीज, मतलब मैं वो भी नहीं लिखूं क्योंकि वो इसके अंदर से निकल के आ रहा है। सो बस मेरे को ये सात क्वांटिटीज मेरे को पढ़नी है, ठीक है। ये पढ़ लिया, चैप्टर हो गया।
फ्लो याद रखो, फ्लो क्या है सर? चार्ज है, करंट है, पोटेंशियल डिफरेंस है, रेजिस्टेंस है, रेजिस्टिविटी है, हीट जनरेटेड है, पावर है। ठीक है, इनकी डेफिनेशन पढ़ते रहेंगे और डेफिनेशन साथ साथ में सिंबल क्या है, एसआई यूनिट क्या है, ठीक है, मेजरिंग डिवाइस, कुछ ये चीजें पढ़ते पढ़ते चैप्टर भी समाप्त हो रहा हो। ठीक है, सो सबसे पहले दिमाग को थोड़ा सा शांत कर लो और starting with the charge, charge शुरू करते हैं भाई। ओके, सो इलेक्ट्रिक चार्ज, बबुआ चार्ज को रिप्रेजेंट करते हैं क्यू लेटर से और उसका एसआई यूनिट जो है वो क्या होता है? कुलम्ब होता है। तो अगर किसी न्यूमेरिकल में आया कि charge is equal to five coulomb, तो कैसे लिखोगे? क्या पूरा लिखोगे? नहीं, न्यूमेरिकल में तो ऐसे लिखते हैं ना अपन sir, Q is equal to five C. Charge is equal to twenty coulomb, Q is equal to twenty C. तो ये पता होना चाहिए सिंबल क्या है और एसआई यूनिट क्या है। ठीक है, कई बार स्मॉल क्यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं, that is ठीक है वो तो ठीक है। तो ये हो गया सिंबल रिप्रेजेंटेशन और एसआई यूनिट, याद रखो। ठीक है, और यहां पर पॉजिटिव और नेगेटिव दो टाइप के चार्जेस होते हैं सर, पॉजिटिव और नेगेटिव। और उसका बेसिक रूल क्या है? लाइक चार्ज हमेशा एक दूसरे को रिपेल करता है। प्लस के सामने प्लस लाओगे तो क्या करेगा, एक दूसरे को हकल देगा। ठीक है, so that is basic repulsion. लेकिन प्लस के सामने माइनस लाए तो क्या होंगे बाबा, प्लस के सामने माइनस लाया तो वहां पर होगा अट्रैक्शन। भाई और बहनों, यहां पर प्लस के सामने माइनस लाया या माइनस सामने प्लस लाया, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वहां पर क्या हो रहा है? Attraction. Like repel, unlike attract. ठीक है, माइनस के सामने माइनस भी ऑफकोर्स लाइक हो गया तो रिपेल करेगा। ठीक है, तो ये बेसिक रूल याद रखो, like charges repel each other and opposite charges attract each other. ठीक है, ईच चद्दर नहीं लिखना, ईच अदर। ठीक है, अच्छा, तो ये हो गया, हमने चार्ज के बारे में पढ़ लिया। क्या बात है सर, थोड़ा इतना ही पढ़ना था चार्ज के बारे में, थोड़ा और पढ़ लो सर, थोड़ा सा और पढ़ लो, चलो थोड़ा सा और ये पढ़ना है कि चार्ज जो होता है बच्चा, तुमने नाइन्थ में पढ़ा था इलेक्ट्रॉन का चार्ज, प्रोटॉन का चार्ज, उसकी वैल्यू पढ़ी थी नाइन्थ में, कितना था वो? One point six ten raise to minus nineteen coulomb, है ना। इलेक्ट्रॉन का भी उतना ही, प्रोटॉन का भी उतना ही है, सिर्फ अपोजिट टाइप के हैं, एक माइनस टाइप का है, एक प्लस टाइप का है। तो बस वही है कि electrons carry negative type of 1.6 10 raised to minus 19 coulomb charge and proton carry positive 1.6 10 raised to minus 19 coulomb charge. और ये भी याद रखना कि ये जो वैल्यू ऑफ चार्ज है, this is the smallest possible charge, इससे छोटा चार्ज पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, इस, इसको ना हम ई लेटर से रिप्रेजेंट, ये जो मैग्नीट्यूड है इसको हम ई लेटर, लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जब भी तुमको ई आएगा ना, ई का मतलब याद रखना क्या है, ई अगर मैं किसी फॉर्मूला में लिख दूं स्मॉल ई, उसका वैल्यू है 1.6 ten raise to minus nineteen coulomb, बराबर। तो ये हो गया बेसिक। अच्छा, तो कोई भी बॉडी अगर चार्ज है, मान लो कि मैं ये कहता हूँ कि ये जो चीज़ है इसमें इसको रब करके या किसी चीज़ से रब करके, या मान लो यही है दिस स्टाइलस, इसको रब करके इसके ऊपर चार्ज अगर आया, एक्स्ट्रा चार्ज जो भी है प्लस माइनस, देखो जितने प्रोटॉन्स उतने इलेक्ट्रॉन, सारा एटम्स बैलेंस न्यूट्रल चार्ज है ना, न्यूट्रल होता है कोई भी चीज़ क्योंकि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन नंबर सेम रहता है, न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं होता, ठीक है। पर रब किया तो हो सकता है कि इधर से इलेक्ट्रॉन इधर जंप किया और ये इसके इस कॉर्नर पे एक्स्ट्रा वो इलेक्ट्रॉन का एक्स्ट्रा चार्ज आ गया, ठीक है। तो क्या पॉसिबिलिटी है कि या तो एक इलेक्ट्रॉन खाली एक इलेक्ट्रॉन जंप किया होगा, या तो दो इलेक्ट्रॉन जंप किया होगा, या तो तीन जंप किया होगा। क्या ऐसा होगा साढ़े तीन इलेक्ट्रॉन जंप कर गया या पौने चार इलेक्ट्रॉन जंप कर गया? वो नहीं होगा ना। तो यहां पर जो कोई भी बॉडी अगर चार्ज है, any body that is charge, ठीक है, अगर मान लो ये एक बॉडी है जो चार्ज है, उसमें टोटल चार्ज क्यू है, तो वो टोटल चार्ज जो है एक्स्ट्रा चार्ज कितना उसके ऊपर, मतलब वो कितना चार्ज, मतलब जो मैंने किया तो कितना चार्ज आ गया होगा, सो वो ई के मल्टीपल्स में ही होगा, या तो वन ई रहेगा या तो टू ई होगा, है ना, दो इलेक्ट्रॉन्स के बराबर का, या तो तीन इलेक्ट्रॉन्स के बराबर का, या तो चार इलेक्ट्रॉन्स के बराबर का, ऐसी होगा। तो इन जनरल मैं लिख सकता हूं टोटल चार्ज, कोई बॉडी का जो टोटल चार्ज उस पर तुम एक्युमुलेट करा सकते हो, that is n times E, where n is a number from 1 2 3 4 5 so on. साढ़े तीन पौने चार नहीं होगा ना, ठीक है। इसको क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बोलते हैं, ये आगे ज़्यादा इंपॉर्टेंस होगी, बट अभी फिलहाल ये फॉर्मूला जो है बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो मैं उसको आगे की स्लाइड में लेके चलता हूँ। वैसे तो ये याद रखो कि this is the smallest possible charge, ये जो मैंने ई लिखा ना 1.6 10 raised to minus 19 coulomb, the charge that is on the electron और proton, this is the smallest possible charge, और इससे छोटा चार्ज पॉसिबल नहीं है, और इसके जो भी चार्ज पॉसिबल है किसी बॉडी पे, इसी के इंटीग्रल मल्टीपल पे, यानी या तो ई या तो टू ई या तो थ्री ई या तो फोर ई या तो five E, it is, it will never be four point five E या फोर पॉइंट सेवन फाइव ई या ऐसा कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। सो ये पहला फॉर्मूला इस चैप्टर में तुमने याद रखो पढ़ा, Q is equal to N E। अगर तुमको सवाल कुछ ऐसा आ गया, सवाल ये आ गया कि भैया एक बॉडी चार्ज है और उसमें दस कुलम चार्ज है, ठीक है, दस कुलम चार्ज है, तो तुम ये बताओ कि उसमें असल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तुमको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बताना, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वहां पर।
ठीक है, तुमको वहां क्या बताना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं। कैसे बताओगे सर, बड़ा मुश्किल है सर। कैसे मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है। तुमको पता है कि जितनी भी छोटे छोटे चार्ज होंगे वो हर एक की वैल्यू ई रहेगी। हमको तो बेसिक रूल पता है, what is that formula, Q is equal to N E, ठीक है, और जिसमें ई की वैल्यू होती है one point six ten raise to minus nineteen coulomb, यानी हर छोटे चार्ज का वैल्यू चार्ज इतना है। टोटल चार्ज निकालना मतलब वही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो हमको निकालना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ये निकालना है, टोटल चार्ज हमको ये दिया हुआ है टेन कूलम, तो यहाँ पर ten is equal to N into one point six ten raise to minus nineteen करेंगे तो क्या होगा, N is equal to ten upon one point six ten raise to minus nineteen. जब हम करेंगे तो that will come out to be ten by one point six जो भी आवे into ten raise to minus nineteen ऊपर गया, ten raise to plus nineteen हो गया, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई डिवाइड बाय टेन कर दो तो वो हो जाएगा हंड्रेड बाई सिक्सटीन, सॉल्व करके जो भी आएगा into ten raise to nineteen electrons, ये तुम्हारा आंसर होगा। याद रखो पहला formula Q is equal to N into E. Total charge on the body Q will be equal to N times of the each charge का वैल्यू, ठीक है। N क्या होगा, कितने है ना, जैसे एक पेंसिल का दो रुपया तो बीस पेंसिल का टू इंटू ट्वेंटी करते हैं। वैसे अगर एक चार्ज की वैल्यू है one point six ten raise to minus nineteen, तो नंबर, इसको अगर हम नंबर ऑफ चार्जेस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो that will give you the total charge. Simple था। आगे देखते हैं, एक आई थिंक ऐसे क्वेश्चन तुम्हारे टेक्स्ट बुक में भी है। <clears throat> अगला है करंट। तो सर चार्ज तो बड़ा आसान था यार, ऐसा यूनिट था उसका कूलम और सिंबल था उसका क्यू, ठीक है। अगला है <clears throat> नेक्स्ट इज करंट। तो करंट क्या है, current is the rate of flow of charge. मतलब मैंने बोला करंट का मतलब सर मोशन होता है, तो यहां पर हम जो बात कर रहे हैं वो इलेक्ट्रिक करंट, ऑफ कोर्स समझने वाली बात है कि इलेक्ट्रिक करंट की बात हो रही है। तो इलेक्ट्रिक करंट मतलब चार्ज का फ्लो, पर चार्ज का फ्लो से हम कैसे डिफाइन करें किसी चीज को, तो उसको टाइम से रिलेट करते हैं कि चार्ज कितनी तेजी से फ्लो हो रहा है, कितनी तेजी से कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, है ना। सुनो समझो इस बात को, कितनी तेजी से कितना चार्ज फ्लो हो रहा है वही चीज होती है करंट, राइट। तो electric current is the rate of flow of charges, the rate of flow of charges, ठीक है। यानी कि, यानी कि electric current can be given by charge per unit time.
सर ये कैसे रेट ऑफ का मतलब क्या डिवाइड बाय टाइम होता है? ऑफ कोर्स होता है। आपने नाइन्थ में पढ़ा था acceleration is equal to rate of change of velocity. Change of velocity is v minus u, right? Acceleration is rate of, क्या बोल रहा हूं मैं? रेट ऑफ, क्या बोल रहा हूं? रेट ऑफ, रेट ऑफ मतलब divide by time, change of velocity. तो उसी तरीके से, उसी तर्ज पर मैं ये कह रहा हूं कि current is rate of flow of charge, current is rate of flow of charge या charge per unit time. Current is charge per unit time, charge per unit time, जैसे जैसे समझना चाहो, ठीक है। So current is rate of flow of charge और इसलिए इसका फॉर्मूला हो गया I is equal to Q by T, I is equal to Q by T। तो सर चार्ज निकालना हो तो क्या Q is equal to I T लिख सकते हैं? बिल्कुल यार, इसको इधर ले गए, सिंपल है यार, इसमें क्या समझना, ठीक है। तो ये हो गया आपका करंट, बड़ा आसानी से अपने समझ लिया। एसआई यूनिट जो है इसका एम्पियर है और इसका जो सिंबल है वो है आई, तो वो मैंने ऑलरेडी बताया था। सो, अगर क्वेश्चन में आया current is equal to 10 ampere तो क्या लिखोगे? I is equal to 10 A। समझने वाले इसको ऐसे ही पढ़ेंगे, करंट कितना है 10 एम्पियर, करंट कितना है 10 एम्पियर, करंट कितना है 15 एम्पियर। तो उसको सिंबल और यूनिट का बहुत इंपॉर्टेंस होता है ना, यूनिट नहीं लिखोगे मार्क्स हाफ मार्क कट जाएगा भाई, ठीक है। Okay, I is equal to Q by T। अब थोड़ा आगे देखो जी, so I is equal to Q by T, symbol जो है इसका I है, है ना, ऐसा यूनिट इसका एम्पियर है। और सर जी वन एम्पियर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं ये समझने के लिए तुम यहां पर देखो और ये देखो कि अगर मैंने चार्ज लिया वन कूलम का और वन कूलम के चार्ज को मैंने किसी सर्किट में वन सेकेंड के लिए फ्लो कराया, तो क्योंकि current is equal to charge by time है, तो मेरा यहां पर one coulomb by one second, one coulomb by one second, ये वन बाय वन तो वन ही आता है ना, तो जो चीज आएगी वो क्या आएगी, वन एम्पियर वाली, ठीक है। तो बस उसी को डिफाइन कर दिया है कि अगर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब छोटी छोटी चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। वन एम्पियर, वन एम्पियर क्या होता है? One ampere is the amount of charge, it is it is the current when one coulomb of charge is flown through the circuit for one second.
अपने वर्ड से बोल रहा हूं मैं। When one coulomb of charge flows through the circuit in for one second, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? One ampere. One ampere. When one coulomb of charge flows through the circuit for one second, the current is said to be of one ampere. Sir क्या मैं इससे वन कूलम को भी डिफाइन कर सकता हूं? कर लो यार। अगर one ampere is one coulomb by one second, तो वन कूलम क्या हो सकता है? इसको उधर ले जाओ, so it will be one ampere into one second. तो वही लिख दोगे। जब किसी सर्किट में एक एम्पियर करंट फ्लो करे एक सेकेंड के लिए, कितना प्यारा बोल रहा हूं मैं, जब किसी सर्किट में एक एम्पियर करंट फ्लो हो एक सेकेंड के लिए, तो वो कितना चार्ज सर्कुलेट किया होगा वहां पर? वन कूलम का। ठीक है, बस वही है, one coulomb. When when one ampere of current flows through circuit for one second, the amount of charge circulated is of one coulomb. Process कर लो भैया। प्रोसेस प्रोसेस प्रोसेस, शांति शांति शांति। थोड़ा मेडिटेशन किया करो, फोकस बढ़ेगा। एक और बात, कहीं पे लगा ना कि हाँ सर थोड़ा सा फास्ट भाग गए, थोड़ा पीछे जाओ, देख लो, आ जाएगा वो दिमाग में। थोड़ा सा फिजिक्स जब कम समझ आ रहा होता तो वो इशू आता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ओके। और जिनको स्लो लग रहा हो, they can of course, वो लोग मेरे ख्याल से फास्ट ही देख रहे होंगे, पर वही है कि I want to go that slow, क्योंकि ज़रूरी है सारे बच्चों को लेके चलना, समझना, है ना, ओके। तो बच्चे समझदार हैं, ओके। तो ये हो गया अपना करंट। लेकिन करंट यहाँ पर कहानी खत्म थोड़ी करें अपन करंट को। करंट को तो मेजर भी किया जाता होगा ना, करंट को मेजर करना भी तो जरूरी है। कैसे मेजर करते हैं? ये इस डिवाइस से मेजर करते हैं। देखो ए लिखा है, यानी एम्पियर के, अगर ए लिखा है तो एम्पियर होगा। अगर मान लो, अगर मान लो यहाँ पर लिखा है एम ए, स्मॉल एम लिखा है, मिली एम्पियर, मतलब ये रीडिंग मिली एम्पियर में आएगी। वन एम्पियर इज कितना मिली एम्पियर? थाउजेंड मिली एम्पियर हो गया, ठीक है। और भी छोटा होता है, माइक्रो एम्पियर भी हो सकता है, माइक्रो एमीटर भी होता है इसका, पर ठीक है, मिली एम्पियर में एम्पियर ठीक है। सो, ये जो यंत्र है, ये जो डिवाइस है जिससे हम करंट नाप सकते हैं, इसको बोलते हैं एम मीटर। क्या बोलते हैं सर इसको? एम मीटर। आर्म मीटर नहीं बोलने का, एम मीटर। एम मीटर को सर्किट सिंबल क्या है? सर्किट में थोड़ी ऐसे ड्रॉ करते बैठेंगे, सर्किट सिंबल है ये, ठीक है। लास्ट में तुमको सब सर्किट सिंबल आ जाएगा, वायर का, सेल का, बैटरी का सब आएगा, तो एक साथ देख लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं। पर एमीटर का सर्किट सिंबल, ये मैंने दो डिजाइन ज्यादा हो गया इसमें, but you just understand this कि ये ऐसे this is the circuit symbol of ammeter. बस एक गोला ए बनाया, एक साइड प्लस एक साइड माइनस, ठीक है। अच्छा, this ammeter is always connected in series, याद रखना एमीटर हमेशा सीरीज में लगाना होगा। ये चीज भूल गए सब गड़बड़ कहानी जिंदगी सब, है ना, ये कहानी भूलनी नहीं है। एमीटर हमेशा, एमीटर हमेशा सीरीज में लगाया जाता है। सीरीज का मतलब क्या सर, जल्दी बताओ। ये देखो, मान लो ये बल्ब है, ये बल्ब का सिंबल है, बल्ब को मैंने लगाया है किसके साथ में, सेल के साथ में लगाना चाहता हूं। तो यहां पर बहुत समझना, सेल का भी ये प्लस माइनस दिखाओ, और बहुत समझना जरूरी है। सीरीज में लगाने का मतलब क्या होता है, सीरीज में लगाने का मतलब कहीं भी लगा दो यार, वायर में सीरीज ही है, कहीं भी लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। मान लो मैंने यहां पर लगा दिया, ठीक है। सो ये हो गया अपना, मतलब मैं जानना चाहता हूं कि इसमें से कितना करंट मेजर, कितना करंट फ्लो हुआ इस बल्ब में से, तो मैंने एमीटर ऐसे लगा दिया। पर यहां पर भी गलत हो सकता है, क्या ध्यान देना जरूरी है, प्लस के सामने हमेशा प्लस, माइनस के सामने हमेशा माइनस, प्लस के सामने हमेशा प्लस, माइनस के सामने हमेशा माइनस। एक बेसिक, बेसिक बता दूं, आगे वैसे मैं चीजें बताता रहूंगा। जैसे मान लो मैं कोई भी दो डिवाइस, मान लो मैंने बल्ब भी लिया, दो बल्ब लिया, मैं ऐसे भी कनेक्ट कर सकता हूं, ठीक है, और मैं इस प्रकार से भी कनेक्ट कर सकता हूं, ठीक है। इसको बोलते हैं सीरीज कनेक्शन, इसको बोलते हैं पैरेलल कनेक्शन, ठीक है। So when I am taking two three four bulbs और सबको ऐसे लाइन से एक साथ ऐसे, है ना, जैसे कैसे होता है वो भंडारे में खाना खाने बैठते, तो वैसे करके एक साथ बिठा दिया, ऐसे कनेक्ट कर दिया, तो दैट इज कॉल्ड सीरीज, ठीक है। और जब इस तरीके से आमने सामने लगा दिया, दैट इज कॉल्ड पैरेलल, ठीक है। तो ऐसी कनेक्शंस होती है। एमीटर को कभी भी पैरेलल में नहीं लगाना है, मतलब अगर तुमने एमीटर को गलती से भी बल्ब से ऐसे लगा दिया और बोला कि नहीं सर मेरा सिस्टम सही है ना, प्लस के सामने प्लस माइनस सामने माइनस, ये गलत होगा। This is parallel connection, this is सही। Ammeter is always connected in series. तो सर इसका मतलब है कि वायर में मैं कहीं भी लगा सकता हूं, यहां से लेके यहां कहीं भी लगा सकता हूं। यस, तुम कहीं भी लगा सकते हो, ये सीरीज कनेक्शन ही है। पैरेलल मतलब उस डिवाइस से ऐसे वायर ड्रॉ करके वो नहीं कर सकते। सीरीज में मतलब तुम कहीं भी लगा ऐसे, ठीक है। ओके सर, मेरे को एक डाउट आया, अब बताओ सर, मैं आपको फंसाने आ रहा हूं, ये सीरीज कनेक्शन है कि पैरेलल कनेक्शन है? दिखने में तो सर पैरेलल दिख रहा है भाई, सीरीज है।
तूने वायर मोड़ दिया तो क्या फर्क पड़ता है, है तो सीरीज कनेक्शन ही, एक ही लाइन है, करंट वायर यहाँ से निकल रहा है, इधर से जा रहा है, सीधे सीधे गया, कहीं कोई डिवाइड थोड़ी हुआ। तो इसे ये बात समझ में आ गया कि अब भाई एमीटर हमेशा हमेशा सीरीज में लगाना है, पैरेलल में नहीं। अब हम चलते हैं सर आगे, और आगे यहां पर एक और चीज आ गई sir. What is that? This is galvanometer. क्या है ये? गैल्वानोमीटर से भी करंट नापा जाता है सर। गैल्वानोमीटर से भी सर अगर करंट नापा जाता है तो गैल्वानोमीटर और एमीटर क्यों हम अलग अलग यूज करें? एक तो मतलब एमीटर में भी जब मिली एम्पियर वाला रीडिंग रहेगा तो मिली एमीटर भी होता है उसमें, ठीक है, मिली एम्पियर में रीडिंग ले सकता है। फिलहाल गैल्वानोमीटर की बात करें अगर, तो ये क्या अलग है एमीटर से, कैसे अलग है, थोड़ा ध्यान देना। एमीटर का जो जीरो रीडिंग होता है ना, उसका जो कांटा होता है ना वो ऐसे रहता है, जीरो इधर, मान लो टेन एम्पियर इधर, तो उसका जीरो इधर रहता है लेफ्ट साइड में, एक्सट्रीम एक साइड में। यहाँ पर देखो उसका जीरो बीच में है, मतलब इसका कांटा इधर भी डिफ्लेक्ट हो सकता है, इधर भी। मतलब एमीटर में करंट, भले ही तुम करंट की अमाउंट मेजर कर सकते हो, पर करंट कौन सी डायरेक्शन में फ्लो हुआ मेजर नहीं कर सकते। एमीटर में करंट कौन सी डायरेक्शन में फ्लो हुआ मेजर नहीं कर सकते, पर गैल्वेनोमीटर में करंट कौन सी डायरेक्शन में फ्लो हुआ ये मेजर किया जा सकता है। तो ये एक एडवांटेज है। और दूसरा एडवांटेज ये है कि एमीटर ना छोटे छोटे सेंसिटिव करंट्स को मतलब डिटेक्ट नहीं कर पाता, पर गैल्वेनोमीटर कर पाता है। सो ये दो एडवांटेजेस है जिसकी वजह से गैल्वेनोमीटर को यूज करते हैं। So galvanometer is also use to measure current, पर specially the smaller value of currents can be detected using galvanometer. दो एडवांटेजेस समझ लो, ये उसका सिंबल है। अगेन एक ही सर्कल दिखाओगे तब भी काम चल जाएगा, मतलब एक ही दिखाना तुमको, तुम दो मत दिखाओ, ठीक है। थोड़ा स्टाइल मारा है यहाँ पर। और it can measure sensitive currents, पहला एडवांटेज। दूसरा एडवांटेज क्या है, it can also give the direction in which current is flowing. Ammeter can not give you the direction in which current is flowing, पर गैल्वेनोमीटर में ये पता लग जाता है क्योंकि दोनों तरफ डिफ्लेक्शन की सुविधा होती है। अब यहां पर कंसेप्ट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस पे आते हैं हम। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है सर, ये किस चिड़िया का नाम है? हमने चार्ज पढ़ा, हमने करंट पढ़ा, ये है कौन सा कंसेप्ट है? ये है वोल्टेज का कंसेप्ट। वोल्टेज नाम काफी मशहूर है। सो, इस कंसेप्ट अभी अभी भूल जाओ कि हम Electricity चैप्टर पढ़ रहे हैं, थोड़ी देर के लिए भूल जाना कि हम Electricity चैप्टर पढ़ रहे हैं। अब थोड़ा सा मैं ना एक, एक चीज लाता हूं, देखो दो टंकियां हैं, दो बीकर्स दिख रहे हैं यहाँ पर, ए एंड बी, या वन और टू, बीकर वन बीकर टू। अब देखो यहां पर दोनों आपस में ऐसे एक पाइप से कनेक्टेड है और दोनों में पानी देखो भरा हुआ है, कुछ लेवल तक भरा हुआ है जैसे तुमको दिख रहा है। अब अगर मैं पूछूं कि ये जो पाइप है क्या इस पाइप में से नेट मैनर में पानी कहीं से कहीं डिस्प्लेस हो रहा है क्या नेट मैनर में? तो उसका आंसर होगा नो। सर ऐसा क्यों नहीं हो रहा? तो जवाब आता है कि दोनों तरफ जो है पानी का लेवल जो है सेम है, दोनों तरफ पानी का लेवल सेम है, इसलिए पानी नेट मैनर में इस पाइप से कहीं एक से दूसरे में डिस्प्लेस नहीं हो रहा है। सर लेवल को अलग करके देखिए, चलो लेवल अलग कर दिया। तो यहां पर जब तुम देख पा रहे हो कि भाई बीकर वन, बीकर टू, बीकर वन थोड़ा सा हाई लेवल पे रखा गया है, कोई फर्क नहीं पड़ता, नीचे भी रखते थोड़ा सा पानी ज्यादा भर देते तभी काम चल जाता। तो दिख रहा है कि भाई यहां इसका लेवल ये है और इसका पानी का लेवल ये है। तो यहां पर मैं ये कह सकता हूं कि this is at low level या लो पोटेंशियल है ना, and this is at high level, या फिर ये जो है ये है हाई पोटेंशियल पे। तो इन दोनों टंकियों के बीच में जो पानी भरा हुआ, पानी के लेवल के बीच में एक डिफरेंस है, मैं जिनको बोल सकता हूं potential difference. And because of this potential difference the पानी will flow, and the पानी will flow from high potential to low potential. पानी ऐसे फ्लो करेगा और कब तक फ्लो करेगा? जब तक लेवल बराबर ना हो जाए। इसमें फिर भी इतना बराबर नहीं दे रहा है, पर will flow till the level matches. ठीक है, ऐसा नहीं सारा खाली हो जाएगा, ये लेवल मैच हो गया, जिस जब जैसे मैच हो गया ये लेवल, खानी खत्म, फ्लो रुक जाएगा। सो इससे एक बात सीखने को मिल रही है कि ध्यान देना पाइप पे, कि पाइप बिल्कुल उस वायर की तरह है जैसे हम बात कर रहे थे। वायर में भी करंट ऐसे इलेक्ट्रॉन एक नेट मैनर में डिस्प्लेस नहीं होता, इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन करता है। इलेक्ट्रॉन कब डिस्प्लेस होना शुरू करता है? जब हम सेल लगाते हैं। तो सेल बिल्कुल ये दो टंकियों की तरह काम करता होगा, एक साइड हाई लेवल, एक साइड लो लेवल। आई बात समझ में? ठीक है, तो cell is the source of potential difference. जैसे यहां पर these two different height of the टंकी वगैरह the source of potential difference, वैसे cell is the source of potential difference in case of, जैसे यहाँ पाइप में पानी का करंट है, पानी का मोशन है, वैसे हमारे वायर नुमा पाइप में इलेक्ट्रॉन्स का मोशन है, इलेक्ट्रिक करंट है। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल ये बात समझना कि कंसेप्ट, ये भी तुमको थोड़ा सा हाइड्रो का भी कंसेप्ट तुमको ना बताई देता हूँ, या you you got to know this. अभी मैं सिर्फ इसमें एक डायग्राम और दिखा रहा हूँ ऐसे, मान लो इसमें पानी यहाँ तक है, इसमें पानी यहाँ तक है, ठीक है। So this is at high potential, this is at low potential. So पानी फ्लो करता है इस पाइप से from high potential low potential. कब तक फ्लो करेगा? जब तक लेवल दोनों का सेम ना हो जाए। लेवल सेम हो जाएगा, फ्लो रुक जाएगा। ठीक है, तो बिल्कुल यही कंसेप्ट अपने को काम आने वाला है। और इस कंसेप्ट को हम यहां पर क्या बोलने वाले हैं, कंसेप्ट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस में, कि भाई suppose you have you have got a wire This is just like that pipe. और इस वायर के अंदर मेरे को पता है कि यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं and those free electrons which are moving randomly. जब हमने सेल लगा दिया, सेल में पता है क्या होता है? सेल में ना असल में जैसे तुमने पेंसिल सेल देखा होगा, उसमें ना दो केमिकल्स होते हैं, एक होता है केमिकल वन, एक होता है केमिकल टू। ये केमिकल टू पाउडर टाइप रहता है, ब्लैक पाउडर रहता है, और ये रॉड रहता है ऐसा ग्रेफाइट टाइप का। इनमें ना रिएक्शन हो, लगातार रेडॉक्स रिएक्शन हो रहा होता है, इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज हो रहा होता है। इलेक्ट्रॉन हमेशा यहाँ केमिकल वन से केमिकल टू हमेशा इलेक्ट्रॉन खींच लेता है और सारे इलेक्ट्रॉन को एक तरफ रखता है, और इसलिए ये एरिया बन जाता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिच। ये तुम्हारे बुक के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, सेल के अंदर की बात बुक में नहीं है। इलेक्ट्रॉन रिच है, ये माइनस है दिस टर्मिनल, और जहां से इलेक्ट्रॉन खींच लिया है वो टर्मिनल क्या है, वो प्लस है। जहां से इलेक्ट्रॉन कम है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट एरिया है। This is, this chemical one is electron deficient, electron की कमी है भैया, तो ये हमेशा इलेक्ट्रॉन मांगेगा और ये हमेशा इलेक्ट्रॉन फेंकेगा, ठीक है। तो यहां पर जब इसको कनेक्ट कर दोगे तुम वायर को इससे, तो दिस विल फटाफट गिव द इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन फटाफट बांटेगा और इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन जो, और ये खींच रहा है इलेक्ट्रॉन, तो ये इलेक्ट्रॉन फटाफट एक्सेप्ट करेगा। So this will drain the electron, this will give the electron, ऐसे चल रहा होगा। और फिर से घूम के यहाँ पर वापस जब इसके पास इलेक्ट्रॉन आएगा, सेल अभी तक एक्टिव है ना, उसके अंदर रिएक्शन चल ही रहा है, चल रहा है, घूम रहा है। जब सेल डेड हो जाएगा, उसके अंदर की केमिकल एनर्जी खत्म हो जाएगी, रिएक्शन बंद हो जाएगा और उस टाइम पे करंट भी स्टॉप हो जाएगा। सेल ऐसे खराब हो रहा होता है, ठीक है। तो सेल खराब हो रहा है मतलब क्या सर, सर सेल में कोई केमिकल एनर्जी है? यस। वो रिएक्शन कर रहा है मतलब एनर्जी है, उसकी केमिकल एनर्जी से कोई वर्क हो रहा है? यस। अब मैं अप्रोच पे आ रहा हूं, ध्यान से देखना, डेफिनेशन पे आ रहा हूं। उस केमिकल एनर्जी की वजह से ही सर वर्क हो रहा है? यस। क्या वर्क हो रहा है? चार्ज को डिस्प्लेस करने का, इलेक्ट्रॉन को डिस्प्लेस करने का। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि जो सेल का पोटेंशियल डिफरेंस होता है, जैसे कोई सेल है 1.5 वोल्ट का कुछ कुछ है, तो क्या वो potential difference is nothing but it is the amount of work done? Yes, it is the amount of work done. अगर मैं बोल रहा हूं 1.5 वोल्ट, तो क्या है वो 1.5 जूल का वर्क कर रहा है हर एक कूलम चार्ज के ऊपर। So amount of work done per unit charge, amount of work done per coulomb charge. Potential difference is nothing but the amount of work done per unit charge. ठीक है, यही पोटेंशियल डिफरेंस है, मैं लिख देता हूं। ठीक है, it is the amount of work done on unit charge to flow current, या सिर्फ amount of work done per unit charge, amount of work done per unit charge. So potential difference is the work done per unit charge. तो फॉर्मूला भी अभी work done per unit charge है, यहाँ पर मान लो ये अपना सेल है and this is the wire के अंदर देखो करंट मतलब बढ़िया चार्ज फ्लो हो रहा है और इसकी वजह से ये बल्ब ग्लो हो रहा है, अच्छी बात है sir. Potential difference is work done per unit charge है अगर, तो मैं V is equal to W by Q। Sir ये तीसरा फॉर्मूला पढ़ रहा हूं, इससे पहले हमने Q is equal to N E पढ़ा और उसके बाद I is equal to Q by T पढ़ा और अभी हम पढ़ रहे हैं V is equal to W by Q। Sir तीन फॉर्मूला तो याद हो गए, वाह मजा आ गया। V is equal to W by Q, potential difference is work done per unit charge. Unit charge पे जो वर्क होता है which is done by the source of potential difference, that is cell या बैटरी। अच्छा सेल बैटरी सर बोल रहे हो बार बार, फर्क क्या है? अरे जब एक कनेक्ट करोगे तो उसको सेल कहते हैं, जब एक से ज्यादा सेल सिस्टमैटिक वे में कनेक्ट किए जाएंगे, ठीक है, तो उसको बैटरी कहेंगे। यहां ये दो सेल हो गया, ठीक है, प्लस के सामने माइनस, पता है ना, तो single is called cell, more than one cell connected, दो हो तीन हो, in a systematic arrangement it is called battery. ठीक है, तो ये हो गया। अच्छा वन वोल्ट को कैसे डिफाइन कर दिया देखो भाई, अगर इसको हमने वन जूल लिया और इसको हमने वन कूलम लिया तो ये हो जाएगा वन वोल्ट, है ना। When one joule of work is done in carrying one coulomb of charge, the potential difference is called of one volt. Potential difference is called of one volt. यहां पर देखो मैं बता रहा हूं कि कंसेप्ट समझ लेना, न्यूमेरिकल की तो मैंने मतलब खटिया खड़ी कर दिया। पंद्रह से बीस वीडियोस हैं, हर वीडियो में लगभग कम से कम पांच से पांच से लेके पंद्रह या बीस क्वेश्चंस तक भी हैं। और जब आपने वो कर लिया ना, उसमें से मान लो अगर पांच न्यूमेरिकल वीडियो भी देख लेना, आपको पूरा छप जाएगा दिमाग में चैप्टर। ठीक है, तो कंसेप्ट जो है मैं यहाँ पर अच्छे से क्लियर कर रहा हूँ because come time में we have to complete the chapter, और बाकी न्यूमेरिकल ऑलरेडी है जिनको देखना होगा आप बाद में देख सकते हो। ठीक है, तो ये अपन ने देख लिया, वन वोल्ट को डिफाइन कर लिया, one volt is one joule per coulomb, अच्छी बात है। तो सर जैसे करंट को हम मेजर करते थे एमीटर से, यहां भी तो कुछ होगा, यहां भी तो सिंबल होगा, यह सिंबल इसका V है, है ना, सिंबल इसका V है और इसकी एसआई यूनिट भी V है, क्योंकि एसआई यूनिट क्या है, वोल्ट है। तो अगर मैं बोलूंगा potential difference five volt, potential difference ten volt, सही है। तो भाई साहब वोल्ट मीटर है वो डिवाइस, डिवाइस क्या है? वोल्ट मीटर, जिससे कि हम पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करते हैं किसी बल्ब के। मतलब जैसे मान लो यहाँ वोल्टेज नापना है, इसके अराउंड कितना वोल्टेज ले रहा है भैया, तो ऐसे वोल्टेज लगा दिया हमने, वोल्ट मीटर लगा दिया। सर क्या बात कर रहे हो, वोल्ट मीटर को पैरेलल में लगाते हैं? Yes, volt meter is always connected in parallel, but the basic rule is same, plus के सामने प्लस, माइनस के सामने माइनस। पर याद रखना volt meter always connected in parallel. Volt meter का सिंबल क्या है? सिंबल मतलब सर्किट सिंबल क्या है? तो वही गोले के अंदर वी बना दिया, एक साइड प्लस एक साइड माइनस, ये प्लस माइनस नहीं हो गया गड़बड़। So this is the circuit symbol of volt meter, ठीक है, circuit symbol of volt meter. और इसको वोल्ट में मेजर करते हैं अपन, ठीक है। And volt meter always connected in parallel, never connected in series, okay, always connected in parallel. उसके बाद करंट डिपेंड्स ऑन, इसको भी अलग से वीडियो बनाया मैंने, सीरीज में क्यों पैरेलल में क्यों, वो वीडियो अलग से बनाया हुआ है, ठीक है। वो रिवीजन के टाइम पे ज़्यादा हम अक्सर कवर कर रहे होते हैं, और रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट आगे आएगा तो वो उसको उसमें इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। करंट डिपेंड्स ऑन, करंट किसी भी सर्किट में करंट किस पे डिपेंड करता है, अब हमको समझ में आ गया। जैसे कि जैसे कि अगर मान लो हम इस ट्यूब की बात कर रहे हैं, बीकर वाले एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, ऐसे कनेक्ट किया हमने, ठीक है। फिर से एक दूसरा वाला एग्जाम्पल देखो, ऐसे कनेक्ट किया हमने, ठीक है। अब ये बताओ कि पानी यहां पर ऐसे भरा हुआ है, and this is open of course, बिल्कुल बंद है, और यहां पर भी पानी ऐसे, ठीक है, ए बी ए बी। ये बताओ कि ये बताओ कि यहां पर बी में हाई लेवल है, ए में लो लेवल है, तो मतलब ऑफ कोर्स यहां पर पानी कहां से कहां फ्लो करेगा, B to A, B to A. पर यह बताओ कि कहां पर पानी का स्पीड ज्यादा होगा? ऑफ कोर्स पानी का स्पीड वहां ज्यादा होगा जहां पर ये डिफरेंस ज्यादा है, हाई लो का फर्क ज्यादा है, वहां पर पानी का स्पीड ज्यादा रहेगा। तो यानी कि यहां पर भी जैसे पानी का स्पीड मतलब पानी का करंट, वैसे हमारे वायर में इलेक्ट्रॉन का करंट या चार्ज का स्पीड कहां ज्यादा रहेगा, जहां पर पोटेंशियल डिफरेंस हाई रहेगा। यानी सेल मान लो 1.5 वोल्ट का लिया, कहीं पर 3.7 वोल्ट का लिया, और ज्यादा लिया 10, 10 वोल्ट, 12 वोल्ट, जितना पोटेंशियल डिफरेंस हाई होगा उतना करंट भी ज्यादा होगा। बेसिक कंसेप्ट है भैया। सो यहां पर देखो ये ना, मान लो ये ऐसे यहां पे चार्ज दिख रहा है, और ये चार्ज पता है कैसे कर रहा है, सर ये तो ऊपर जा ही नहीं पा रहा है, क्या सेल मर गया है? हाँ सेल डेड हो गया, सेल खराब हो गया यार, नहीं तो ये इधर से इधर जाता है यार, ठीक है। अच्छा ये इलेक्ट्रॉन नहीं दिखा रहे हैं, ये समझ में आया ना कि हम अब हाइपोथेटिकल चार्ज को दिखा रहे हैं, हम करंट के डायरेक्शन दिखा रहे हैं, वैसे समझो, ठीक है। तो ये जो है मूव ही नहीं कर रहा क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया, सेल खराब हो गया यार। अगर सेल सही होता तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हुआ, करंट भी जीरो हो गया। अगर सेल सही होता तो यहां पर देखो बढ़िया सा चार्ज जो है वो बढ़िया घूम रहा होता, जा रहा होता, पूरा सर्कुलेट कर रहा होता। तो यहां पर मान लो ये डेढ़ वोल्ट का बैटरी है, यहां पर करंट भी कुछ ना कुछ नॉन जीरो वैल्यू आ रहा है। मतलब करंट किस पे डिपेंड कर रहा है ये समझ में आ गया कि सर करंट वा जो है ना वोल्टेज पे डिपेंड करता है। अब जो है चमका है, करंट जो है वोल्टेज पे डिपेंड करता है। करंट वोल्टेज नहीं रहेगा करंट भी नहीं होगा, वोल्टेज है करंट भी है। इसके एक स्टेप आगे जब हम चलेंगे उससे पहले हम एक कंसेप्ट को टच करना चाहेंगे, एंड that concept is, यहां पर जरा गौर फरमाओ कि हमने क्या किया, हमने सेल लगा दिया, ठीक है, और सेल लगा दिया और ये इलेक्ट्रॉन मान लो मूव भी करते हैं, ठीक है। जैसे सेल लगा दिया तो माइनस है प्लस है, इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जाएंगे, इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस की तरफ जाते हैं, सो इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन जब मूव करते हैं बच्चा, ये इलेक्ट्रॉन जब मूव करते हैं तो क्या हो सकता है, बीच बीच में कौन आ रहा है, वो एटम्स आ रहे हैं। मैंने प्लस इसलिए लिखा है because अगर एक एटम में से जो कि न्यूट्रल था, जितने प्रोटॉन्स उतने इलेक्ट्रॉन्स, बराबर ना, उसमें से अगर फ्री इलेक्ट्रॉन एक आध निकल गए हैं तो उसका पॉजिटिव कैटायन की तरह बन रहा है ना, so it is not atom exactly, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन, अगर कुछ इलेक्ट्रॉन फ्री हो गए so it is cation now. तो अब ये पॉजिटिव, तुम एटम ही समझना, मैं एटम ही बोलूंगा। तो इलेक्ट्रॉन जब मूव कर रहे हो और एटम से टकरा भी तो सकते हैं सर, यस। तो यानी कि अगर तुम सेल लगा रहे हो, चार्ज को की स्पीड को बढ़ाना चाहते हो, इलेक्ट्रॉन की स्पीड को, पर उसको अपने आप एक अपोजिशन झेलनी पड़ेगी क्योंकि वो एटम से टकराएगा, हो सकता है दूसरे फ्री इलेक्ट्रॉन से टकरा जाए। और ये जो टकरावट है, ये जो टकरावट है उसी को हम क्या बोलते हैं, that concept is called resistance. उस कॉन्सेप्ट को क्या कहा जाता है, उस कॉन्सेप्ट को रेजिस्टेंस कहा जाता है। वर्ड का मतलब भी हमको पता है, रेजिस्टेंस का मतलब दी अपोजिशन है ना, रेजिस्ट करना मतलब अपोज करना। तो यानी करंट को अपोज करना, ये कंडक्टर के अंदर नेचुरल एबिलिटी रहेगी, because electrons जब मूव करेंगे from minus to plus, they will collide, they may collide with the atoms, the other free electrons, और उसकी वजह से उनका जो करंट की वैल्यू रहेगी कम होगी, because the speed of electron will reduce. और तो इसका मतलब क्या है सर, रेजिस्टेंस पढ़ लिया हमने, रेजिस्टेंस are से सिंबलाइज करेंगे, the property of conductor to resist the flow of, मैंने क्या बोला, the property of conductor, current को कौन रोक रहा है, खुद कंडक्टर रोक रहा है। The property of conductor to oppose the flow of Current is resistance. Sir resistance का यूनिट क्या होता है? इसका यूनिट होता है ओम, और उसको ग्रीक लेटर ओमेगा से, ओमेगा लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको तुम क्या प्रोनाउंस करोगे? ओम, ठीक है। तो रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट है ओम, और उसको आर से रिप्रेजेंट करा जाता है। और तुमने सर्किट में देखा होगा इस तरीके के छोटे छोटे से रेजिस्टर्स होते हैं। और सर मतलब प्रॉपरली डिवाइस बनी है रेजिस्टर, ये उसका सर्किट सिंबल है, ठीक है। रेजिस्टर को अगर हम सर्किट में बदल सकते हैं, मतलब रेजिस्टर ऐसे भी डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, जैसे ही समझ लो ये, सो देयर आर डिवाइसेस, अगर ये दिखा दूं क्या, इसको स्लाइड करके, मतलब यहाँ पर एक वायर लगाओ, यहाँ पर एक वायर लगाओ, कनेक्शंस दिया है, स्लाइड करके हम इसके रेजिस्टेंस की वैल्यू बदल सकते हैं। So this is called rheostat, current stability के लिए काम में आता है रियोस्टैट। और इसके अलावा और भी ऐसे डिवाइसेस होते हैं, जैसे ये देखो ये वाला है, इसमें हम, इसमें वैल्यूज लिखी होती है, जहाँ जहाँ कीज है वहाँ वहाँ वैल्यू लिखी है, वन टू थ्री फोर, जो जो की हम इंसर्ट करते जाएंगे उतना उतना वहाँ पर क्या होता जाएगा, उतना उतना रेजिस्टेंस वहाँ एक्टिवेट होता जाएगा। तो यानी कि क्या होता है कि देर आर डिवाइसेस जहां पर रेजिस्टेंस बदलने की भी सुविधा होती है। तो ऐसे डिवाइसेस को रियोस्टैट हो गया, रेजिस्टेंस बॉक्स हो गया, they are called variable resistance की कैटेगरी में आते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस की कैटेगरी में आते हैं। रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज की जा सकती है, और लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है छोटे छोटे, ये फिक्स रेजिस्टेंस होते हैं, इनकी अपनी वैल्यू फिक्स होती है, दस ओम, बीस ओम, सौ ओम, दो सौ ओम, हजार ओम, ठीक है। सो फिक्स रेजिस्टेंस भी होते हैं और वेरिएबल रेजिस्टेंस भी होते हैं। ये फिक्स रेजिस्टेंस का सिंबल है, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस का सिंबल है, ठीक है। मैंने क्या बोला, रेजिस्टेंस क्या है? Opposition to current. Sir current को अपोज कर रहे हैं, हम खुद करंट पास करना चाहते हैं और रोक भी रहे हैं, और हम डिवाइस भी बना रहे हैं करंट को रोकने की। क्या बात कर रहे हो कि ये तो बड़ी कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात हो गई। तो करंट को रोक नहीं रहे हम, हमको जरूर देखो, मान लो एक टीवी है, टीवी में हमने एक वायर लगा के हमने करंट सेंड किया, मान लो छह एम्पियर पांच एम्पियर का करंट सेंड किया, पर टीवी के जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं, स्पीकर हो गए, उसके आईसीज हो गए, हर कंपोनेंट में पांच एम्पियर और उतना वोल्टेज का करंट नहीं चाहिए, कहीं पे कम करंट चाहिए, कहीं पे ज्यादा करंट चाहिए, ठीक है। तो जहां जहां पे करंट रिड्यूस करना है, जितना रिड्यूस करना है उस हिसाब से वहां पर रेजिस्टेंस सीरीज में लगाया जाएगा। तुमने देखा होगा छोटे छोटे बल्ब्स, अगर हमको छोटा सा बल्ब एक एलईडी अगर हमको इस मेन हमारे घरों के सॉकेट में कनेक्ट करना है तो देखा होगा वो बल्ब डायरेक्ट लगा होगा तो फट जाएगा भाई, तो उसको एक रेजिस्टर लगा के और वो अरेंजमेंट होता है।
ठीक है। तो देर आर रिक्वायरमेंट्स जहां पर हमको रेजिस्टेंस चाहिए होता है, करंट की वैल्यू रिड्यूस करनी होती है, वहां पर उस हिसाब से उस वैल्यू का रेजिस्टर यूज किया जाता है, ठीक है। अच्छा, रेजिस्टेंस क्या होता है समझ में आया? करंट को अपोज करने की जो कंडक्टर की खुद की एबिलिटी होती है उसको हम रेजिस्टेंस कहते हैं। सर ये तो समझ आ गया। अब यहां पर मैं ना तुमको एक बहुत जबरदस्त बात जो है ना हम यहां पर समझ रहे होंगे, जो मैं एक दो स्लाइड पहले हम देख रहे थे कि ये समझो हमने सेल लगाया है सर्किट के अंदर, ठीक है, इसका मान लो डेढ़ वोल्ट है, उस हिसाब से करंट फ्लो हो रहा होगा, बराबर। चार्ज की स्पीड देख लो, समझ में आ जाएगा। दूसरा, मैंने वैसे ही दो सेल लगा दिया, तीन वोल्ट हो गया है ना, proper arrangement, this is now battery, ठीक है। अब देखो चार्ज की स्पीड बढ़ गई है, चार्ज की स्पीड क्या हो गई, बढ़ गई, मतलब करंट बढ़ गया। मेरा क्या इंक्रीज हो गया, करंट इंक्रीज हो गया, मतलब नॉर्मली इसके कंपैरिजन में मेरा करंट इंक्रीज हो गया है, ठीक है। So now the current is increased. अब मैं इधर आता हूं, इधर पे देखो तीन सेल लगा दिया और अब चार्ज की स्पीड देखो, तीन सेल लगा दिया, अब करंट क्या ही जबरदस्त बढ़ रहा है। तो जस्ट सी दिस 4.5 वोल्ट, मतलब इन दोनों को देखो, मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा हूं, तो इधर जब voltage, just comparing these two, उसको नहीं कंपेयर कर रहा, तो जब मेरा वोल्टेज थ्री वोल्ट था यानी थोड़ा कम था, तो करंट भी थोड़ा कम था। जब थोड़ा बढ़ा दिया मैंने तो करंट भी बढ़ गया, चार्ज की स्पीड बढ़ गई। तो इसका मतलब क्या है कि सारा खेल जो है ये है कि भैया ये समझ में आ रहा है कि the current is proportional to the potential difference या potential difference proportional to the current, कि भाई करंट पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाओगे करंट बढ़ेगा, पोटेंशियल डिफरेंस कम करोगे करंट कम होगा, ठीक है। पर हमने अभी जस्ट एक चीज पढ़ी है कि करंट सिर्फ पोटेंशियल डिफरेंस पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ इस पे डिपेंड नहीं करा कि कितनी वोल्ट की बैटरी लगाई है। करंट की वैल्यू और एक बात पे डिपेंड करेगी, वो है क्या, खुद कंडक्टर। कंडक्टर जो है वो कितना करंट को अपोज कर रहा है। So current is not only depending on the voltage. मान लो तुमने लगाया है पांच वोल्ट, कोई दिक्कत नहीं है, not only depending on it, obviously depends on voltage. Voltage नहीं रहेगा तो करंट आएगा ही कहां से। पर उसको कंट्रोल करने वाला एक और फैक्टर आ गया, इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन, क्या बोलूंगा मैं, रेजिस्टेंस। तो सर यहीं से आ जाएगा फॉर्मूला, देख लो रेजिस्टेंस मैथमेटिकली कहां पे आ रहा है। रेजिस्टेंस में इसको ओम्स देखो, यहां पे इसी को ओम्स लो, यहीं से आएगा। सो वी, अब प्रोपोर्शनैलिटी को इक्वल टू में बदलेंगे अगर तो कांस्टेंट लगाना पड़ता है, यहां पर उस कांस्टेंट को आर लिया गया है, ठीक है, और बाकी आई।
तो प्रोपोर्शनैलिटी को मैंने कांस्टेंट में इक्वल टू में बदला, कांस्टेंट आ गया, तो V is equal to I R हो गया, V is equal to क्या हो गया, V is equal to I R हो गया। यही वो फॉर्मूला है जो सबसे जरूरी फॉर्मूला है चैप्टर का। ये वेरिफिकेशन ऑफ ओम्स लॉ कर दिया मैंने, एक सेल दो सेल, जितना हम सेल करंट मतलब पोटेंशियल बढ़ा रहे हैं उतना करंट बढ़ रहा है। So now we understood that current इतना इतना सिंपल नहीं होगा, करंट will never be खुद पे डिपेंड नहीं करता वो। जैसे कि सेल अपना खुद का डिसाइड कर सकता है कि भाई मैं कितना वोल्ट का रहूंगा, तो इट इज डिसाइडेड, हाँ भाई मैं डेढ़ वोल्ट का रहूंगा चाहे जो भी हो जाए, सेल डेढ़ वोल्ट का रहेगा। रेजिस्टेंस बोलता है ठीक है मैं मैं भी फिक्स हूं, मैं दस सौ वोल्ट का या दस सॉरी सौ ओम का या दस ओम का, रेजिस्टेंस आल्सो कांस्टेंट टर्म। इसमें पिसता कौन है? करंट। करंट बेचारा देखता है भैया वोल्टेज कितना है, अच्छा मैं उस हिसाब से फ्लो करता हूँ। फिर बीच में रेजिस्टेंस आ गया, बोलता है नहीं नहीं तेरे को कम फ्लो करना पड़ेगा। तो current it is a variable factor, मतलब करंट एक्चुअली कांस्टेंट नहीं है, it depends on the voltage, second number on the resistance. So V is equal to I R, और यहां पर ओम्स लॉ बन गया। ओम्स लॉ में अपन ने क्या किया कि भाई V1 के हिसाब से I1, V1 के हिसाब से I1 नोट कर लिया, V2 के हिसाब से I2 नोट कर लिया, है ना, वोल्टेज बढ़ाया V3, उसके हिसाब से I3 नोट कर लिया, और फिर ये सब का हमने क्या कर लिया, पॉइंट्स प्लॉट कर लिए, सबके पॉइंट्स प्लॉट कर लिए। तो ये V1 I1, V2 I2, V3 I3, और फिर बाद में जोड़ के हमने ये नोट किया कि भाई V और I का ग्राफ हमेशा straight line passing through origin होता है, और V proportional to V directly proportional to I, ये अपने को यहां से पता चल रहा है, ये हमने प्रूव कर दिया। एंड दिस क्या प्रूव किया असल में, हमने ओम्स लॉ प्रूव किया। ओम्स लॉ क्या है कि भाई यही बता रहा है V प्रोपोर्शनल टू I, यही है ओम्स लॉ, है ना। V प्रोपोर्शनल टू I मतलब ओम्स लॉ से एक फॉर्मूला क्या निकल गया है, V is equal to I R. ये चौथा फॉर्मूला पढ़ लिया सर अपन ने मजाक मजाक में। रेजिस्टेंस हमने ये शुरू किया था कि रेजिस्टेंस क्या होता है, करंट को अपोज करने वाला फैक्टर, करंट को अपोज करना, इलेक्ट्रॉन जब मूव कर रहा है तो वो एटम से टकरा रहा है, है ना, वही था रेजिस्टेंस। पर मैथमेटिकली कहाँ आ गया resistance, V is equal to I R में, ठीक है। So long as a physical state of the conductor remains same, मतलब ना तो तुम वायर बदल रहे हो इसमें, ना ही तुमने सेल की क्वालिटी अलग कंपनी का सेल लिया, वो सब कुछ नहीं कर रहे, ना ही बाहर का टेम्परेचर बदल रहे हो, ऐसी कोई चीज तुमने बदली नहीं है, सिर्फ तुम एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा तुम वोल्टेज बढ़ाते जा रहे हो, उस हिसाब से करंट इंक्रीज होगा। जिस हिसाब से वोल्टेज बढ़ रहा है उस हिसाब से current, this is directly proportional. So long as a physical state of the conductor remains same, the potential difference will be proportional to the current. ठीक है, अब तक कौन से कौन से फॉर्मूला पढ़ लिए, Q is equal to N E, दूसरा क्या था I is equal to Q by T, तीसरा क्या था V is equal to W by Q, चौथा क्या है V is equal to I R. Sir इसको कैसे याद रखें, V is equal to I R, अरे ठीक है ना, vada pav is equal to idli rasam, ठीक है, या V is equal to Iyer, Iyer बहुत काम आ गया इसमें, ठीक है। आगे देख लो, current depends on, current depends on की कहानी हमने समझ ली कि भैया करंट किस पे डिपेंड करता है। कहानी समझ ली कि करंट जो है भैया वोल्टेज कांस्टेंट हो सकता है, है ना, रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो सकता है, पर करंट वह बेचारा क्या करता है, डिपेंड करता है। पहले नंबर पे किस पे डिपेंड करता है, वी पे। ये नहीं रहेगा तो कितना भी रेजिस्टेंस हो फर्क नहीं पड़ेगा, करंट आएगा ही नहीं। करंट निकलेगा ही कब, जब ये चीज नहीं आएगी, ठीक है। And also depends on the second factor, the opposition, ठीक है। तो मान लो एक सांप है, वो बिल में से निकलेगा ही कब, जब चूहा दिख रहा है उसको। तो पहली चीज तो चूहा दिखना चाहिए तभी तो निकलेगा। और दूसरी चीज क्या है कि मान लो वहां पे एक नेवला भी खड़ा है तो उसको देख के डर रहा है, या मोर खड़ा है उसको देख के डर रहा है। So it is depending on the चूहा but also depending on the बीच में रुकावट। समझ में आया? ओके, नेक्स्ट है रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी रेजिस्टेंस से बहुत क्लोज टर्म है, ध्यान से समझना। रेजिस्टिविटी का जो एसआई यूनिट है वो this is, इसका ये क्या है, ये ये ग्रीक लेटर है आर एच ओ, इसका सिंबल है, not SI unit, symbol is rho, ठीक है। इसका एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट है वो तुम निकाल भी लोगे आगे, एसआई यूनिट है ओम मीटर। सर ये क्या है, how it is different from resistance, how it is different from resistance, देख लो। सो सपोज करो कि तुमको, तुम मुंबई में रहते हो, मुंबई से दिल्ली जाना, ठीक है, मुंबई से या मान लो पूना जाना है, तो बॉम्बे से पूना जाना है, मेरे पास एक ये रोड है, और दूसरी कंडीशन में बॉम्बे से पूना जाने के लिए एक और रोड है जो कि थोड़ा हाईवे वाला रोड है, ठीक है, हाईवे वाला रोड है। तो कहां पर कम ट्रैफिक मिलेगी, कहां पर चांसेस है कि तुम जल्दी पहुंचोगे, कौन सा रास्ता तुम लेना पसंद करोगे? ऑफ कोर्स जहां पर ये चौड़ाई ज्यादा है, ये रोड का एरिया जहां ज्यादा है, उतना ट्रैफिक क्या होगा, उतना रुकावट क्या होगा। रुकावट को मैं आर से लिखता हूं, ट्रैफिक यानी रुकावट है, तो रुकावट को मैं आर से लिखता हूं, उतना आर का वैल्यू क्या रहेगा, कम रहेगा। समझ आ रहा है? तुमको नहीं भेजूंगा मैं, इलेक्ट्रॉन को भेजूंगा वायर में से, सेम कहानी, ठीक है। तो ये समझ में आ रहा है कि जितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा होगा उतना रेजिस्टेंस कम होगा, उतना इजीली इलेक्ट्रॉन बिना टकराए यहां वहां से निकल जाएगा ना भैया, ट्रैफिक कम होगी, चौड़ा रास्ता है, ट्रैफिक इज रेजिस्टेंस।
सही है, तो जस्ट कंपेयर दिस। दूसरे सिनारियो में, दूसरे सिनारियो में मान लो मुझे जाना है बॉम्बे से पूना और मुझे जाना है बॉम्बे से दिल्ली। मान लो यहां रास्ते की चौड़ाई उतनी है पर रास्ते की लंबाई बढ़ गई ना सर, तो ट्रैफिक कहां ज्यादा मिलेगा? मतलब मुझे पता है कि हाँ भाई मेरे को एक सामान खरीदना है, वो सामान पूना में भी मिलता है उतने रुपए में ही और दिल्ली में मिलता है उतने रुपए में ही, ठीक है। तो मैं बाय मान लो बाय मुझे रोड जाना है, जिस भी तरीके से जाना है, मैं क्या करूंगा, मैं नॉर्मली मैं यही रास्ता चुनूंगा भाई, मेरे को इधर कम रुकावट मिलेगी ना, कम टाइम लगेगा यार, लेंथ कम है, रोड की लंबाई कम है, तो भाई मुझे अच्छा लगेगा, रुकावट जहां कम होगी मुझे अच्छा लगेगा। सो द रेजिस्टेंस जहां पर, जहां पर लेंथ होगा कम वहां रेजिस्टेंस होगा कम, या फिर मैं ये कह सकता हूं जहां लेंथ होगा ज्यादा वहां रेजिस्टेंस होगा ज्यादा। वायर का लेंथ ज्यादा तो रेजिस्टेंस ज्यादा, इसको हम क्या बोलते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो यानी resistance is directly proportional to the length. और यहां पर क्या निकल के आया, resistance is inversely proportional to the area. Wire का चौड़ाई ज्यादा रहेगा तो वहां पर क्या होगा कि रेजिस्टेंस कम होगा, वायर की लंबाई ज्यादा रहेगी, लेंथ ज्यादा रहेगा तो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। दोनों कॉन्सेप्ट को अगर मैं मिलाता हूं, दोनों को मिक्स कर लेता हूं, तो मेरे को मिलता है कि resistance directly proportional to length and inversely proportional to area cross. Sir इसका मतलब है कि प्रोपोर्शनल फिर से आ गया, तो यहां कांस्टेंट तो लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इक्वल टू लगाया और एक कांस्टेंट, वही कांस्टेंट है भैया, रो एल बाई ए। सो किसी भी वायर के बारे में मेरे को ये लग रहा था कि किसी भी वायर, मान लो एक मैंने पर्टिकुलर शेप और साइज का एक वायर ले लिया, ठीक है। सपोज मैंने एक पर्टिकुलर शेप और साइज का, शेप तो वही सिलेंड्रिकल है, पर एक लेंथ और एक पर्टिकुलर एरिया क्रॉस सेक्शन का मैंने वायर ले लिया, ठीक है, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है। So now what I felt कि भाई इसका जो रेजिस्टेंस है, मान लो इसका रेजिस्टेंस है हंड्रेड ओम, तो मुझे लग रहा था कि ये हंड्रेड ओम सिर्फ दो ही वजहों से आया होगा। तो मुझे ये फील हो रहा था कि रेजिस्टेंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ लेंथ ऑफ द वायर और एरिया पे डिपेंड करता होगा, है ना, कि भाई किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना होगा वो लेंथ और एरिया पे डिपेंड करता होगा। फिर मुझे झुठला दिया क्योंकि मुझे यहां पर एक और फॉर्मूला दे दिया, पिछला फॉर्मूला क्या था, V is equal to I R, एक और फॉर्मूला आ गया R is equal to rho L by A. तो मुझे एक और फॉर्मूला दे दिया नेचर ने, बोला कि नहीं यार तुम एक चीज भूल रहे हो, वो वायर किस चीज का बना है। अगर वो एल्यूमिनियम का बना है तो रेजिस्टेंस अलग हो सकता है, अगर वो कॉपर का बना है तो उसका, so it depends on the material also, it is depending on the material also कि भाई वो मटेरियल में कितना अपोज करने की एबिलिटी है, उसी मटेरियल एबिलिटी को हमने रेजिस्टिविटी का नाम दिया। रेजिस्टेंस इज ओवरऑल कि भाई इस वायर का, ये जो वायर जिस पर्टिकुलर शेप साइज का है और जो मटेरियल का है उस हिसाब से आप बताओ कि इसका रेजिस्टेंस कितना होगा। फिक्स सौ ओम है, ठीक है, फेंक दो इसको। एंड जब मैं रेजिस्टिविटी कह रहा हूं तो, तो resistance is the ability of the conductor to oppose current. Overall conductor में लेंथ, साइज, सब सब कुछ आ गया। So resistance is the ability of conductor, this conductor, हाँ भाई कैसे बना है, क्या शेप, क्या साइज, उस हिसाब से इसका ओवरऑल क्या मटेरियल, उसका ओवरऑल रेजिस्टेंस डिसाइड हो जाएगा। हाँ भाई सौ। What is resistivity? Ability of conductor नहीं है ये। Resistivity is the ability of ability to oppose current but not of the conductor. Resistivity is the ability of the material of the conductor. कि भाई अगर एल्यूमिनियम का है तो एल्यूमिनियम का क्या रेजिस्टिविटी है, स्टैंडर्ड होता है वो, फिक्स वैल्यू होती है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, तो एल्यूमिनियम की अपनी रेजिस्टिविटी होगी, यानी रेजिस्ट करने की ability, the ability of the material of conductor to oppose current, material ability को हम बोलते हैं रेजिस्टिविटी। और ओवरऑल जो मटेरियल के अलावा शेप, साइज सब कुछ आ गया तो वो ओवरऑल हो गया रेजिस्टेंस। ठीक है, तो यहाँ पर ना आप एक समझो कि फॉर्मूला तो आ ही गया, R is equal to rho L by A. ठीक है, किसी भी कंडक्टर का लेंथ, एरिया और रेजिस्टिविटी पता है तो तुम रेजिस्टेंस निकाल सकते हो। ठीक है, इसके अलावा एसआई यूनिट क्या है, ओम मीटर, कैसे आई वो भी देख सकते हो। R is equal to rho L by A है, बराबर। तो अब इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, तो रो इज इक्वल टू हो जाएगा R into A by L. ठीक है, अब देखो आर का होता है ओम, एरिया का होता है मीटर स्क्वायर, सबका ऐसा यूनिट लिख रहा हूं मैं। ये लेंथ का हो गया मीटर, एक कैंसिल हुआ, ohm metre is the SI unit of resistivity. ठीक है, तो ये हो गया अपना यहां तक की अपनी कहानी, रेजिस्टिविटी तक की कहानी अपनी हो गई। कितने फॉर्मूलाज पढ़ लिए वो समझने बहुत जरूरी है। फॉर्मूलाज कितने पढ़ लिए अपन ने, एक पढ़ा Q is equal to N E, एक पढ़ा I is equal to Q by T, एक पढ़ा V is equal to W by Q, एक पढ़ा V is equal to I R, एक पढ़ा R is equal to rho L by A. One two three four five, पांच फॉर्मूला पढ़े हमने। ठीक है, ऑलराइट, रेजिस्टिविटी समझ गया सर। सो एक और बार, कलेक्ट रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी, रेजिस्टेंस का सिंबल अपन ने आर लिखा, यूनिट है इसकी ओम, इसको लिखा था हमने रो से, यूनिट है इसकी ओम मीटर, बराबर है। This is the ability of conductor, conductor ability to oppose current, या फिर मैं थोड़ा सा इसको अलग तरह से लिखूंगा तो अदरवाइज ये कंफ्यूज कर सकता है। Ability of conductor to oppose current. What is resistivity? Ability of material of conductor, just material ability, ठीक है, टू अपोज करंट, ठीक है। डिपेंड्स ऑन, ये किस पे डिपेंड करता है? फॉर्मूला क्या है? R is equal to rho L by A. तो तीन चीजों पे डिपेंड करता है। So this depends on, this R, this resistance depends on material, length and area of cross section. Whereas resistivity क्या है? सिर्फ, सिर्फ मटेरियल एबिलिटी है। So it depends just on material of conductor, just depend on material, not depending on length, not depending on area of cross section, ठीक है। मान लो मेरे को ये बोला है कि दो वायर्स हैं, दोनों का लेंथ भी सेम है, दोनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम है, स्टिल देयर आर चांसेस कि दोनों का रेजिस्टेंस अलग-अलग होगा। ये चांसेस हैं, क्यों? क्योंकि दोनों का मटेरियल अलग-अलग हो सकता है, दोनों की रेजिस्टिविटी अलग। ये एल्यूमिनियम का है, मान लो ये कॉपर का है, लेंथ और एरिया सेम है, फिर भी क्या फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है R is equal to rho L upon A ना, तो रो बदल गया तो आर बदल जाएगा, सही है। अब देखो दो एल्यूमिनियम के वायर्स है, ठीक है, एल्यूमिनियम का ये भी वायर है, एल्यूमिनियम का ये भी वायर है, लेंथ अलग अलग है, यहाँ पर area A one, area A two, length L one, length L two, दोनों का रेजिस्टेंस भी अलग अलग आया। तो मैं ये कह सकता हूं कि दोनों का रेजिस्टेंस भले अलग अलग है, पर क्योंकि दोनों सेम मटेरियल है, दोनों की रेजिस्टिविटी क्या रहेगी? सेम वैल्यू की होगी, मटेरियल एबिलिटी है, सेम वैल्यू की रहेगी। आई थिंक ये एग्जांपल से तुम्हारा अब ये चीज क्लियर होगा। इसके बाद आगे चलते हैं टाइप्स ऑफ कनेक्शन। जैसा मैंने बताया था कि सीरीज और पैरेलल, ये दो कहानी आपको समझनी बहुत जरूरी है। तो जैसे देखो ये, ये क्या है, दिस इज सीरीज कनेक्शन भाईचारे के साथ में, and just see this, this is parallel connection, ठीक है। तो अब एक और चीज देख सकते हो, पैरेलल कनेक्शन में बल्ब जो है फुल ऑन जल रहे हैं, मतलब उतना जल रहे हैं जितना सिंगल बल्ब जल, तुम अगर सिंगल बल्ब लगाते तो इतना ही ब्राइटनेस आती। दो बल्ब लगाया है पर दोनों की ब्राइटनेस भी फुल है, सीरीज वाले में ब्राइटनेस कम हो जाती है और, और बल्ब लगाते जाओगे और ब्राइटनेस कम होती जाएगी। तो यहां पर आप एक बात समझो कि अगर ये this is obviously this is parallel connection, तो इसमें ना कुछ बुनियादी बातें आपको समझनी जरूरी है, ठीक है। So that basic things, parallel connection में क्या होता है कि मान लो एक एग्जांपल देता हूं कि एक कुआं है, ठीक है, एक कुआं है और दो परिवार रहते हैं, उस कुएं का पानी दो परिवार यूज करते हैं, ओके। अब अगर एक ही बाल्टी है पानी निकालने वाला, तो क्या होगा कि एक बार इसने पानी निकाला, ठीक है, और हर दिन दस ही बाल्टी पानी निकाल सकते हैं, सपोज ऐसा कुछ रखा है, तो एक बार इसने पानी मतलब दस ही बार बाल्टी डाल सकते हैं, बोलने का मतलब हर दिन दस बार ही बाल्टी डाल सकते हैं, सपोज एक ऐसा नियम है। तो ये फैमिली ने निकाला पांच बार और दूसरी फैमिली ने पानी निकाला पांच बार, हो गया, मिलजुल के आधा आधा यूज कर रहे हैं, ठीक है। ये कहानी होती है सीरीज में, दो परिवार है, एक ही बाल्टी पानी निकालने के लिए दस ही बाल्टी निकाल सकते हो, तो पांच बार यूज कर लिया। दूसरे केस में सेम सिचुएशन, दो परिवार है, एक, एक कुआं है, दो बाल्टियां हैं, बाल्टी ए बाल्टी बी, तो अब क्या होगा, मतलब तुम एक हाइपोथेटिकल कंडीशन ही बोल सकते हो कि दोनों को एक दूसरे के बारे में नहीं पता और उनको ये पता है, पहले ये कहानी पता है कि हाँ दस, दस ही बाल्टी निकाल सकते हैं, तो वो भी अपना दस बाल्टी निकाल के ले जाता सुबह, मान लो ये शाम को जाता, ये दस बाल्टी निकाल के, ठीक है। तो कहाँ दूसरे वाले केस में कुआं जल्दी खत्म होगा, कुआं का पानी जल्दी खत्म होगा, कुआं खत्म नहीं होगा। तो यहां पर भी ऐसे होगा कि तुम बोलो सर ये क्या बात हुई कि एक, एक बल्ब भी लगाते तो इतनी ब्राइटनेस है, दो तो हम हमेशा पैरेलल यूज करेंगे। दिक्कत ये होगी कि ये सेल जल्दी खत्म होगा, उसकी एनर्जी जल्दी ड्रेन होगी, ठीक है। So in case of parallel connection what happens is the energy they are using is, जितना इसका एनर्जी है वो पूरा पूरा यूज कर रहे हैं उसी टाइम, मतलब वर्क डन पर यूनिट है ना, work done per unit charge. So the potential difference जो इसका है वो सेम पोटेंशियल डिफरेंस दोनों को मिल रहा है, मतलब एज इफ ये बल्ब भी सीधे सेल से कनेक्टेड है, this bulb is directly connected to cell, तो the potential difference is same for both. अगर ये 12 वोल्ट का है तो 12 वोल्ट ये भी कंज्यूम कर रहा है, 12 वोल्ट इसके लिए भी है, ठीक है। पर यहां पर कहानी क्या होती है, यहां पर वोल्टेज गेट्स डिवाइडेड। मान लो आइडेंटिकल बल्ब्स है, एक सिचुएशन ले दोनों सेम बल्ब्स हैं, एक ही रेजिस्टेंस के सिमिलर रेजिस्टेंस के बल्ब्स है, ठीक है। तो अगर इसका वोल्टेज है V, तो क्या होगा कि ये डिवाइड हो जाएगा, इधर के लिए V1 हो गया, इधर के लिए V2 हो गया। अगर सेम है तो इक्वली डिवाइड होगा, अगर अलग अलग इनके रेजिस्टेंसेस हैं तो डिफरेंट वे में डिवाइड होगा, पर this will be divided as V1 and V2। तो I can say that V is equal to V1 plus V2। ये कहां पर होता है? सीरीज वाले में। सीरीज वाले में क्या होता है? सीरीज वाले में वोल्टेज जो है, पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो डिवाइड होता है, ठीक है। पैरेलल वाले में voltage is same for both, ठीक है। पैरेलल वाले में वोल्टेज सेम फॉर बोथ। जैसे मैंने बताया कि अगर ये सपोज 12 वोल्ट है तो 12 वोल्ट ये भी यूज कर पा रहा है और 12 वोल्ट ये भी यूज कर पा रहा है। फर्क क्या होगा? जल्दी खत्म होगा भाई, तुम 10 बल्ब लगा दोगे तो और जल्दी खत्म हो जाएगा। एक बल्ब 10 दिन चलता, 10 बल्ब लगाओगे एक ही दिन में खत्म हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो सीरीज में वोल्टेज डिवाइड होता है सर, और इसमें पैरेलल में सेम रहता है, अच्छी बात है। तो यहां भी तो कुछ ना कुछ अलग होना चाहिए करंट के मामले में। तो करंट के मामले में ये होता है कि मान लो जो करंट यहां से निकला, करंट फ्लो करने वाली चीज है ना, तो करंट मान लो आई निकला, तो दैट करंट पूरे लूप में, क्योंकि करंट तभी डिवाइड होता है जब डिवाइड होने का रास्ता होगा। यहां पर एक ही लूप है तो भाई क्या होगा सीरीज कनेक्शन में, the current remain same. Series में क्या होता है, करंट जो है वो सेम रहता है थ्रू आउट द सर्किट। तो इसके लिए भी करंट आई ही है और इसके लिए भी करंट आई ही है, ठीक है। यहां पर करंट सेम रहता है, वोल्टेज डिवाइड होता है। समझ में आ रहा है? करंट सेम रहता है, वोल्टेज डिवाइड होता है। पैरेलल वाले में क्या हो रहा है, पैरेलल वाले में भले वोल्टेज सेम था पर करंट डिवाइड हुआ। क्यों? क्योंकि यहां तक तो करंट सेम फ्लो करके आया, पर अब जो है करंट डिवाइड हो जाएगा, मान लो I1 और I2, फिर से ये कंबाइन हो जाएगा, हालांकि फिर से यहां पर I बन जाएगा बाहर वाली सर्किट में, ठीक है। तो यहां तक I था, फिर जहां भी रास्ता बटा वहां करंट बढ़ जाएगा, याद रखो। करंट डिवाइड हुआ और फिर से कंबाइन होके I बन गया। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं पैरेलल वाले में करंट डिवाइड होता है, सपोज यहां दो लगाया तो I1 plus I2। तो अगर मेरे को इसे टैबुलर फॉर्म में बनाना हो तो I can I can make ना, कि मान लो मेरे को वोल्टेज और करंट की कहानी समझनी है, ठीक है, मेरे को वोल्टेज और करंट की कहानी याद रखनी है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है, सीरीज और पैरेलल। तो क्या होता है सर, सीरीज में वोल्टेज डिवाइड होता है, करंट सेम रहता है। पैरेलल में वोल्टेज सेम रहता है, करंट डिवाइड हो जाता है। ओके, अब अगर इतनी चीज पता है तो बस अब इसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स भी तुम कर सकते हो कि मान लो तुम्हारे पास एक से ज्यादा रेजिस्टेंस है, सपोज बल्ब बना दे रहा हूं मैं, सपोज यहां पर अपने पास दो तीन चार चाहे जितने भी रेजिस्टर्स हैं मैं सबको ऐसे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो मान लो ये ये है दस ओम का, ये है बीस ओम का, ये है तीस ओम का, suppose R one R two R three बोल रहा हूं, तो ये टोटल रेजिस्टेंस का इफेक्ट कितना प्रोड्यूस करेंगे। और अगर मैं इनको इस प्रकार से कनेक्ट कर देता हूं, यानी कि पैरेलल कनेक्ट कर देता हूं, तो इन R one R two R three का टोटल इफेक्ट क्या होगा। मतलब I just I am interested, ठीक है। कॉम्बिनेशन में दो कॉम्बिनेशन है जो जिसके जिसका हमको फॉर्मूला निकालना है, एक है रेजिस्टेंस इन सीरीज और दूसरा रेजिस्टेंस इन पैरेलल, ठीक है। So I want to find that total resistance, total effective resistance R S, मान लो आर एस का फॉर्मूला निकालना है मुझे, और यहाँ पर पैरेलल में अगर मैं करूँ तो मेरे को टोटल पैरेलल है तो मैं पी लिख देता हूँ, तो यहाँ पर आर पी का फॉर्मूला निकालना है। सो, मेरे को दो फॉर्मूला चाहिए कि भाई रेजिस्टेंस ऐसे लगे होंगे तीन चार पाँच जितने भी रेजिस्टेंस हो, सीरीज में लगे हैं तो सीरीज कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला, सीरीज इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या आएगा, पैरेलल में लगे हैं तो इफेक्टिव वैल्यू क्या होगी। मतलब इस सपोज ये टेन ओम है, ये ट्वेंटी, ये थर्टी, तो टोटल क्या होगा इफेक्ट। यहाँ पर टेन ट्वेंटी थर्टी सीरीज में लगे तो क्या होगा effect, I don't know the formula right. तो अपने को सीरीज और पैरेलल का कहानी डेरिवेशन छोटा सा वो समझना होगा, वो देखेंगे। सो लेट्स सी कि मान लो suppose we have resistance one, resistance two, resistance three, मान लो ये है आर वन, are to और आर थ्री, बराबर ना, बराबर है ना सर, यस। तो ये हो गया अपना R one, R two, R three, okay. और इसको हमको लगाना है किससे, सेल के साथ। सेल की पोटेंशियल मान लो है वी, ठीक है। इफेक्टिव वैल्यू क्या आ रही है I don't know, let the effective value जो अपने को फॉर्मूला मतलब जिसके लिए निकाल रहे हैं हम, तो let that effective value be R S, कि ये तीन का जो कॉम्बिनेशन का इफेक्ट आएगा, इफेक्टिव रेजिस्टेंस, वो आर एस आएगा। तो उसका मतलब क्या होगा कि आर एस को भी अगर तुम उसी सेल के साथ अगर कनेक्ट करते अकेले तो जो ये तीन मिलके जो करंट खींच पा रहे हैं, इस गहराई को समझना, ये तीन मिलके जो करंट खींच पा रहे हैं, ठीक है, वही करंट ये अकेला भी खींच पाता, उतना ही करंट ये अकेला भी ड्रॉ कर पाता, ठीक है। सो सेम करंट आता अगर ये तुम तीन यूज करते या एक सिंगल यूज करते, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। And now we know that the voltage in series, voltage क्या होता है, डिवाइड होता है। करंट क्या रहता है, सेम। तो सबके लिए करंट क्या रहेगा, आई ही तो रहेगा सर, करंट सबके लिए आई ही रहेगा, ठीक है। But the voltage, but the voltage will be divided. तुम वोल्ट मीटर लगाओगे, यहां का वोल्टेज मान लो V1 आया, यहां का वोल्टेज मान लो V2 आया, यहां का वोल्टेज मान लो V3 आया, ठीक है। इधर वोल्ट मीटर लगाओगे, कोई डिवीजन है ही नहीं, तो इधर वोल्टेज V ही तो रहेगा। करंट तो यहां पर क्या है सर, दो अलग अलग क्यों कर रहे हो, मतलब फॉरगेट this, हम इसकी बात कर रहे हैं। मैं बता रहा हूं कि अगर ये तीन लगाते या एक सिंगल लगाते तो हमको आर एस उसी सिंगल का फॉर्मूला क्या होगा वो हमको निकालना है, ठीक है। तो what I know is, we know कि भैया सीरीज में क्या होता है, सीरीज में voltage gets divided as V1, V2, V3, ठीक है। अब ओम्स लॉ भी पता है अपने को, ओम्स लॉ के अनुसार V is equal to I R होता है ना सर, यस, तो लगा दो ओम्स लॉ। यहां पर V1 क्या हो जाएगा, IR1, V1 क्या हो जाएगा, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, IR1 plus V2 क्या हो जाएगा, V2 is IR2, I into R2, V3 क्या हो जाएगा, I into R3। और सर V क्या लिख सकते हैं, यहां से लिख दो, V हो जाएगा I into R S, तो V हो जाएगा I into R S. अब मेरा I जो है राइट साइड से निकला कॉमन, और यहां पर मैथ्स, नॉर्मल मैथ्स जो है वो तो लगा ही सकते हैं। यहां पर दोनों साइड से I cancel हो गया और हमको सीरीज कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला मिल गया। बधाई हो, number of resistance if they are connected in series, so you get the equivalent value just by adding the individual resistances. चार पांच जितने भी है सबको डायरेक्ट ऐड करते जाओ सीरीज में कनेक्शन। इससे ये बात भी समझ में आ गई कि सीरीज में लगाने से रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ेगी, because यहां पर क्या होगा, दस बीस तीस मान लो ऐसे वैल्यू होती तो इफेक्टिव वैल्यू कितना आता, ten plus twenty plus thirty कितना आता, सिक्सटी ना। मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू जो सबसे हाईएस्ट है उससे भी ज्यादा वैल्यू आ रही है। So why do we connect resistance in series? Resistance in series इसलिए कनेक्ट करते हैं कि हमको रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या करनी होती है, अगर हमको रेजिस्टेंस का असर बढ़ाना होता है, मैक्सिमाइज करना होता है, तो हम कैसे करते हैं कनेक्ट उसको, सीरीज में।
तो मतलब उल्टा होगा मिनिमाइज करने के लिए। So find the maximum resistance अगर पूछा है क्वेश्चन में तो सीरीज का फॉर्मूला लगाना है, मिनिमम रेजिस्टेंस पूछा है तो पैरेलल का फॉर्मूला लगाना है। तो सर मिनिमम कैसे पैरेलल में, पैरेलल का बताओ फटाफट। यस देख लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। So we have three resistance connected in parallel, ठीक है, वन टू थ्री, तीन रेजिस्टेंस है पैरेलल में लगे हुए हैं, मान लो R one, R two, R three, alright. और इसको हमने एक सेल से लगाया जिसका पोटेंशियल V है, तो ये तीनों मिलके जो करंट ड्रॉ कर रहे हैं, मेरे को ये बताना है कि ऐसी क्या रेजिस्टेंस, क्या फॉर्मूला होगा उस आरपी का कि अगर तुमने सेम सेल से कनेक्ट किया उतना ही पोटेंशियल से तो ये उतना ही करंट ड्रॉ करता जितना कि तुम, ये उतना ही करंट ड्रॉ करता जितना कि ये तीनों मिलके ऐसे कॉम्बिनेशन में कर पा रहे हैं। Now we know that volt meter लगाओगे सो you know that भाई वोल्टेज वही आएगा सबके लिए, क्योंकि दिस इज पैरेलल कनेक्शन। तो यहाँ पर भी वोल्टेज V रहेगा, यहाँ पर भी वोल्टेज V रहेगा, यहाँ पर भी वोल्टेज V रहेगा, but the current is divided. Now this loop हो गया, यहाँ पर सबके लिए करंट क्या हो गया है ना, डिवाइड हो गया, I one let that be I two, let that be I three, ठीक है। फिर से यहाँ कंबाइन हो जाएगा, वापस से आई हो जाएगा बाहर के सर्किट में, बट अंदर वो I one, I two, I three. तो नाउ आई नो दैट यहाँ पर वी नो दैट बदल जाएगा ना, पहले वो we divide हो रहा था, यहाँ पर I divide हो रहा था। We know that I is equal to I one plus I two plus I three. Sir Ohm's law लगाओ ना, Ohm's law is equal to V is equal to I R होता है ना, पर आई के टर्म्स में क्या होगा, I will be equal to V by R, I will be equal to V by R. तो मतलब I one क्या हो जाएगा, V by R one, I two क्या हो जाएगा, V by R two, I three क्या हो जाएगा, V by V by R three. So V by R one plus V by R two plus V by R three is equal to I क्या हो जाएगा, I will be, I will be V by R P, V by R P. So V निकाल लो कॉमन, यहां बच जाएगा one by R P is equal to V निकाल लो यहां पर भी कॉमन, ये हो जाएगा one by R one plus one by R two plus one by R three. V हो गया cancel. You get the formula for parallel as the reciprocal of the parallel value is nothing but it is the sum of the reciprocal of individual resistances as shown. और तुम अगर कैलकुलेट करोगे दस बीस तीस लेके, जो वैल्यू आएगी ना इसका, ये आरपी आएगा ना, ये दस से भी कम आएगा, मतलब छोटे वाले से भी मिनिमम वैल्यू आएगी। So why do we connect resistance in parallel? To minimize the effect of resistance.
मान लो तुमको सर्किट में जरूरत है 10 ओम से कम की भी रेजिस्टेंस की, पर तुम्हारे पास अवेलेबल नहीं है 10 ओम, तुम्हारे पास वो छोटा वैल्यू अवेलेबल नहीं है, तुम्हारे पास 10, 20, 30 या 10, 15, 20 ऐसे वैल्यू अवेलेबल है। पर if you want less than 10, what you will do is parallel में कनेक्ट करोगे टू गेट लेस वैल्यू वाला रेजिस्टेंस, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं भाई साहब हीट जनरेटेड की। हीट जनरेटेड जो है उसको हम H से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और हीट कैसे जनरेट होता है पहले वो भी समझ लो कि हीट कैसे जनरेट होगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, जब फ्री इलेक्ट्रॉन जब ये जा रहा है माइनस से प्लस की तरफ, जब ये टकरा रहा है, उसी की बात करते हैं रेजिस्टेंस वाला कॉन्सेप्ट। तो जब इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी थी ना सर, ठीक है ना, काइनेटिक एनर्जी। जब ये टकराएगा तो स्पीड तो खत्म हो गई, तो वो किसमें कन्वर्ट होगा? ऑफ कोर्स हीट के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। जैसे एक गोली बंदूक से निकली और टारगेट को हिट करी, इतनी स्पीड है वो कहां पर kinetic energy converted to heat energy. यहां पर भी वही होता है, kinetic converted to heat energy, kinetic converted to heat energy. और इसलिए यहां पर वायर में भी, कंडक्टर में भी हीटिंग होती है। इसी को बोलते हैं heating effect of electric current, इसी को बोलते हैं heating effect of electric current. Sir heat का फॉर्मूला कहां से निकालें? अब तक चैप्टर में हमने हीट तो एनर्जी का तो फॉर्मूला ही नहीं देखा, देखा है, ध्यान लगाओ। तुमने ये पढ़ा नाइन्थ में, work is equal to energy. तो अगर तुमको हीट का फॉर्मूला चाहिए तो तुम एनर्जी का फॉर्मूला ढूंढो। एनर्जी का फॉर्मूला भी अब तक नहीं पढ़ा है तो वर्क का फॉर्मूला देखो। वर्क का फॉर्मूला एक जगह पढ़ा है अपन ने सर, हमको ये पता है कि V is equal to W by Q होता है, तो मैं क्या लिख सकता हूं, वर्क को क्या लिख सकता हूं, इधर लिख दो ना, so W is equal to V Q हो गया। तो ये वर्क का भी यही फॉर्मूला है, एनर्जी का भी यही फॉर्मूला है, हीट के लिए भी यही चल जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं कि सर हीट का फॉर्मूला मिल गया है, it is V into Q, because heat is energy and energy is equal to work, ठीक है। And since V is equal to W by Q, therefore W is equal to V Q, और इसलिए हमारा हीट का फॉर्मूला बन रहा है। H is equal to V Q, अब Q is equal to I T भी तो लिख सकता हूं, कैसे sir? Current is I is equal to Q by T है तो Q is equal to I T. तो H का फॉर्मूला मिल गया सर मेरे को वी आई टी. तालियां बजाओ ना यार, ऐसे कैसे रहता है? रिक्वेस्ट क्या किया था मैंने, कमेंट और लाइक नहीं करने के लिए ना, तालियां तो बजा ही सकते हो, ठीक है। So V is equal to H is equal to V I T, बराबर, H is equal to V I T, ठीक है सर। क्या यही फॉर्मूला है? इसको हम लॉक कर दें, बिल्कुल लॉक कर दो, और या फिर ये भी कर दो, ओम्स लॉ में V is equal to I R भी तो होता है, तो H is equal to मैं I R into I T भी तो लिख सकता हूं। लिखो ना यार, कौन मना कर रहा है? आई और आई को मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी। वाह सर वाह, क्या बात है, दो फॉर्मूला निकाल दिए, मजा आ गया। कौन सा फॉर्मूला कब यूज करना है जब देखो हमने अभी इससे पहले भी दो फॉर्मूला निकाल दिए सीरीज और पैरेलल के, याद रखना फॉर्मूला में ऐड होते जा रहा है। ये फॉर्मूला तब यूज करोगे हीट के लिए जब पोटेंशियल डिफरेंस, करंट और टाइम पता हो, तुमको रेजिस्टेंस नहीं पता हो, ये फॉर्मूला यूज करोगे। जब पोटेंशियल डिफरेंस की जगह पे रेजिस्टेंस पता हो, मतलब you know current, you know time, you know resistance, you don't know V, तो ये फॉर्मूला यूज होगा। और इसी में सर कुछ और तोड़ जोड़ कर लो कि भाई वी आई टी है, इसी वी आई टी में अगर मैं आई को सब्स्टिट्यूट कर लूं, क्या सब्स्टिट्यूट करोगे सर? अगर V is equal to I R होता है तो आई को क्या लिख सकता हूं मैं? आई को लिख सकता हूं V by R, बराबर ना? तो लिख दो, तो ये हो जाएगा बाहर का V हो जाएगा अंदर का V by R, और ये बाहर का T है ना, ये है हीट। V और V क्या हो जाता है? V square, टू V मत बोलना, प्लस होता है वो। So V square T by R, ये हो गया तीसरा फॉर्मूला। हीट का तीन फॉर्मूला आ गया, तालियां सर ये भी तो है, चलो ठीक है। So heat is equal to V I T, heat is equal to I square R T, heat is equal to V square T by R, ठीक है। तीनों फॉर्मूला, ये कब काम आएगा? जब करंट नहीं दिया, वी और आर दिया है, आई नहीं दिया। ये कब यूज होगा? जब वी नहीं दिया, आई और आर दिया हुआ है। ये कब यूज होगा? जब आर नहीं दिया, वी और आई दिया है अलॉन्ग विद टाइम। तो ये तीन फॉर्मूलाज हो गए, ध्यान से याद कर लो। अब इसको मैं आगे लेके चलूंगा इस फॉर्मूला को और ज्यादा, वैसे सारे ही फॉर्मूला इंपॉर्टेंट हो गए, पर इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड पे लेके चल रहा हूँ। आई स्क्वायर आर टी और I square H is equal to I square R T ही तुम्हारा जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। मैंने बोला ना कि तुम कॉन्सेप्ट पढ़ते पढ़ते ही लॉ भी पढ़ लोगे। Joule's law of heating is nothing but H is equal to I square R T. इसमें बस स्टेटमेंट लिखना है, इसी को स्टेटमेंट में लिख दो, बस आ जाएगा तुम्हारा। क्या स्टेटमेंट है? Heat generated in the conductor is directly proportional to square of the current, is directly proportional to resistance of the conductor, is directly proportional to time for which the current pass. वापस सुनना, यही है Joule's law of heating. Heat generated in the conductor is directly proportional to square of the current, resistance of the conductor, time for which the current is passed. सही है, बोलने की जरूरत नहीं है। How to design a heating coil. अब हम ये समझते हैं कि हीटिंग कॉइल कैसे बनाया जाता है। इलेक्ट्रिक आयरन में और भी बहुत जगह पे हीटिंग किया जाता है। हीटिंग कॉइल कैसे बनाया जाता है सर? तो उसके लिए समझना पड़ेगा कि भैया जो इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है एटम से, उसी से हीट जनरेट हो रही है, उसी से हीट जनरेट हो रहा है। और इसी कॉन्सेप्ट को हम क्या बोलते हैं? रेजिस्टेंस भी तो कहते हैं। मतलब कि हमने यहां पर फॉर्मूला में भी समझ लिया कि heat is equal to I square R T, जिससे ये समझ में आ रहा है कि भैया बाकी सब तो ठीक है, अगर तुम्हारा रेजिस्टेंस हीटिंग कॉइल में, बाकी करंट और टाइम तो बाहरी फैक्टर है, पर कॉइल का क्या एबिलिटी हो सकता है कि अगर तुम्हारा रेजिस्टेंस हाई है तो तुम हाई हीट एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि क्योंकि हमने क्या बोला, हीट प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस भी तो है। So if your resistance is high your heat will be high. याद रखो, if your resistance is high your heat will be high. तो हीटिंग कॉइल बनाने के लिए क्या बातों का ध्यान रखना है, रेजिस्टेंस को हाई रखना है। रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है रो एल बाई। तो मेरे को अगर रेजिस्टेंस को हाई रख, because I want more heat, तो मेरे को रेजिस्टेंस हाई रखना है। रेजिस्टेंस हाई रखना है, देखो किससे, मेरे को रेजिस्टिविटी हाई रखनी पड़ेगी, और क्या, मेरे को लेंथ हाई रखना पड़ेगा, और क्या, नीचे वाली चीज को कम रखना पड़ेगा, एरिया को कम रखना पड़ेगा। So I will take thin wire, पतली वायर लूंगा मैं। I will take long wire, लंबी वायर लूंगा मैं। I will take ज्यादा रेजिस्टिव मेटल से ज्यादा रेजिस्टिविटी अलॉयज की होती है, इसलिए हीटिंग कॉइल में काफी टाइम अलॉय यूज किए जाते हैं। जैसे निकल और क्रोमियम का एक अलॉय है नाइक्रोम, ठीक है, तो अलॉय की रेजिस्टिविटी क्या होती है, हाई रहती है कंपेयर टू मेटल्स, ठीक है। सो हीटिंग कॉइल बनाने के लिए मेरे को रेजिस्टेंस हाई चाहिए था, for that I use a filament, I use a coil, ठीक है, विथ हाई रेजिस्टिविटी, मतलब अलॉय से बना हुआ लंबा वायर। अब लंबा वायर रहेगा तो हीटिंग कॉइल भी इधर से उधर तक हो जाएगी, तो उसके लिए क्या करते हैं भाई, उसको ऐसे से कॉइल कर देते हैं ताकि ज़्यादा लेंथ आ पाए थोड़े से कम स्पेस में। और एरिया को हम क्या करेंगे, मतलब उसको पतला रखेंगे, तो पतली कॉइल होती है हीटिंग वाली कभी भी। So this is the reason how, या this is how heating coil is manufactured, ठीक है। अब हीटिंग का कुछ एप्लीकेशन देख लेते हैं। तो ये चाहते हैं हमारे कंप्यूटर महाशय चाहते हैं कि हीटिंग का एप्लीकेशन देख लेते हैं। एप्लीकेशन मतलब uses, heating effect of electric current के यूजेस, नॉट हीटिंग के यूजेस। तो इलेक्ट्रिक बल्ब है इसमें, इलेक्ट्रिक आयरन है, फ्यूज है। तो सबसे पहले बल्ब को देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक बल्ब, इसका जो फिलामेंट है टंगस्टन से बना हुआ रहता है। This filament is made up of what, tungsten. किससे बना होता है, टंगस्टन। साइंटिफिक नेम इसका वोल्फ्रम है, इसके लिए सिंबल इसका डब्ल्यू होता है, ठीक है, टंगस्टन। तो टंगस्टन क्यों बना रहता है, टंगस्टन से क्यों बना रहता है भैया? क्योंकि जितना पतले फिलामेंट से इतना सारा जो करंट पास हो रहा है, इतना करंट जो है ये पतले फिलामेंट में बहुत, उसके हिसाब से, उसके औकात के हिसाब से बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। और इतना हीट टेम्परेचर पता है कितना प्रोड्यूस करता है, ये टेम्परेचर बहुत ज्यादा टेम्परेचर प्रोड्यूस करता है, नहीं लिखना हमको, ठीक है। इतना हाई टेम्परेचर क्या कर सकता है, वायर को मेल्ट करा सकता है। तो वायर मेल्ट ना हो इसके लिए हमको हाई मेल्टिंग पॉइंट वाला मेटल चाहिए। जो फिलामेंट चाहिए इसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि भैया high melting point, high melting point चाहिए मेरे को। टंगस्टन की मेल्टिंग पॉइंट पता है कितनी होती है, 3380 डिग्री सेल्सियस, इतनी हाई मेल्टिंग पॉइंट। तो इसलिए क्या होता है कि हमारा फिलामेंट हम किससे बनाते हैं, टंगस्टन से, because it is having a quite good मेल्टिंग पॉइंट, बहुत हाई मेल्टिंग पॉइंट है, and it will not generally melt because of the heat produced, क्योंकि वही हीट जो है वो असल में वो हीट है जो लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हो। इतना हीट प्रोड्यूस हो रहा है कि उसको कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में, है ना, जहां भी हीट ज्यादा होगी वो लाइट के फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। ऐसे इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लो होता है। पर पॉइंट ये है कि सर इसको कांच में बंद क्यों रखा है, कौन सा गैस है अंदर? आर्गन गैस है। Argon gas sir noble gas है ना, इनर्ट गैस है ना, यस सर। कोई और गैस ऑक्सीजन भर दिया तो क्या होगा, एयर भर दिया तो क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा। जैसे मैग्नीशियम मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है, वैसे ये भी राख बन जाएगा टंगस्टन ऑक्साइड का। Tungsten will be react with oxygen, oxidation होगा क्योंकि उतना हीट पे तो वही रिएक्शन करेगा ही, और फिर वो टूट जाएगा फिलामेंट, राख बन जाएगा। तो ऐसे हमने एक्सपेरिमेंट भी किया हुआ है जिसमें तुम देख पाओगे I think YouTube पर ही कि बल्ब को, चलती बल्ब को फोड़ा था। Don't do it at your home. Oxygen गया अंदर, रिएक्ट किया, फट से फिलामेंट भी मतलब हार्डली दो तीन सेकंड में टूट जाता है, ठीक है, ओके। अब देखो ये हो गया बल्ब का, अगला हो गया। देखो ये घर है, बहुत प्यारा सा घर है, और आ, मैं नहीं चाहता हूँ कि इसमें जो भी चीज़ें लगी है, मान लो फ्रिज लगा है, कंप्यूटर लगा है, जो भी कंपोनेंट्स लगे हैं वो कंपोनेंट्स खराब हो। ये मैं नहीं चाहता हूँ कि इसके कंपोनेंट्स जो भी है वो खराब हो। कैसे हो सकता है? कभी बरसात के टाइम पे या नॉर्मली भी कभी वोल्टेज फ्लक्चुएशन होता है, अचानक से हाई वोल्टेज आता है। तो मान लो ये मेन्स है और यहाँ से ये लाइव और न्यूट्रल वायर जो हमारे घरों में आए, ठीक है, मीटर के थ्रू मान लो आए, तो मैं नहीं चाहता कि अचानक से एक सेकंड के लिए जो हाई वोल्टेज आता है वो मेरे राउटर को, वो मेरे सारे डिवाइसेस को खराब कर दे। उससे बेटर है कि भाई मेरा करंट लाइट थोड़ी देर के लिए बंद हो जाए, चलेगा, बट I don't want कि भाई वो खराब हो। इसलिए मैं क्या यूज करता हूँ, यूज इलेक्ट्रिक फ्यूज। क्या यूज करते हैं? फ्यूज यूज करते हैं, ठीक है। तो फ्यूज असल में क्या रहता है, बहुत ही प्यारी सी डिवाइस है ये, ठीक है। सो हालांकि अभी ये miniature circuit board MCB use होता है, पर फ्यूज का अगर बात करें तो ये ना असल में की की तरह रहता है, ठीक है। मतलब असल में वायर ही होता है, उसके अंदर ना कुछ नहीं होता, उसके अंदर वायर ही होता है। तो suppose this is the wire जो सर्किट कंप्लीट करता है, ठीक है। और अगर इस, इसमें का वायर तोड़ दूं तो सर्किट ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो ये सर्किट ब्रेकर की तरह ही काम करता है। And this wire is made up of lead. किससे बना है? एक मेटल से लीड, जिसकी मेल्टिंग पॉइंट क्या होती है? मेल्टिंग पॉइंट होती है कम। सर बल्ब में ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट, यहां पे कम क्यों चाहिए? भाई चाहिए क्योंकि जब वोल्टेज एक लेवल से हाई होगा, जब वोल्टेज फ्लक्चुएशन के टाइम पे जब वोल्टेज एक लेवल से ज्यादा पहुंचेगा, हम नहीं चाहते मेरा डिवाइस खराब हो भाई, हजारों का नुकसान हो जाएगा। उसको बचाने के लिए मैं क्या मैं क्या चाहूंगा भाई, करंट ना आए मेरे पास, चलेगा। तो हाई वोल्टेज के टाइम पे हाई करंट होगा, और हाई करंट के टाइम पे तुमको बताना heating proportional to square of current. तो हाई करंट क्या करेगा, हीटिंग ज्यादा प्रोड्यूस करेगा, और ज्यादा हीटिंग से ये क्या हो जाएगा, लो मेल्टिंग पॉइंट है, ये मेल्ट हो जाएगा। तो हमने उसकी मोटाई इतनी रखी है कि भाई वो नॉर्मल जो 220 वोल्ट का जो आता है उस हिसाब से जो करंट आता है वो करंट हम झेल पाए, 15 एम्पियर 20 एम्पियर। जब ये वोल्टेज फ्लक्चुएशन होगा, एकदम से हाई वोल्ट आ रहा है, I don't want to touch to my that current to my device, तो यहीं पे भैया वोल्टेज बढ़ा, करंट बढ़ा, करंट बढ़ा, हीट बढ़ा, हीट बढ़ा, वायर मेल्ट हो जाएगा। और जैसे ही वायर मेल्ट हो गया, सर्किट ब्रेक हो गया, घरों में करंट आना बंद हो गया, मेरे वो डिवाइसेस बच गए कम से कम। बरसात के टाइम पे काफी होता है वोल्टेज फ्लक्चुएशन, गाँव में काफी ज्यादा होता है, ठीक है। और <clears throat> जैसा मैंने बताया कि अभी ना ये इससे ज्यादा अभी जो यूज में जो चीज है वो एमसीबी है, देखा होगा ऐसे। तो ये ना मैग्नेटिक प्रिंसिपल्स पे चलती है कि करंट ज्यादा होगा, अचानक से वोल्टेज जब बढ़ेगा, करंट बढ़ेगा, तो मैग्नेटिज्म आता है, इसमें कॉइल होती है, मैग्नेटिज्म आता है, और फिर वो मैग्नेट इसको अट्रैक्ट कर लेता है, नीचे खींच लेता है टिप से, ट्रिप हो जाएगा ये। और फिर तुम मतलब मैग्नेटिज्म तो रहेगा ही, करंट तो आ ही रहा है ना, मैग्नेटिज्म तो रहेगा ही, पर एक लेवल से ज्यादा मैग्नेटिज्म आया तो वो ट्रिप कर जाएगा। क्योंकि मैग्नेटिज्म क्यों ज्यादा बढ़ा? क्योंकि करंट बढ़ा। करंट क्यों बढ़ा? क्योंकि वोल्टेज बढ़ा, तो उस हिसाब से ट्रिप हुआ। वो एक सेकंड के लिए हुआ ना, आप जाके फिर उसको ऊपर कर दोगे फिर चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से अब आ, नहीं तो इसमें दिक्कत क्या है कि मेल्ट हो गया, फिर एक बार फिर वो तुम फ्यूज निकालो, फिर वायर लगाओ, फिर कनेक्ट करो, वो दिक्कत होती है। यहाँ पर क्या है, बस गिरा, ठीक है, उठा दो, ट्रिप हो गया था, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। This electric fuse. Electric iron की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रिक आयरन में जो ये मेटल ब्लॉक है जो हमारे कपड़ों को प्रेस करता है, भैया क्या है उसके पीछे लगा हुआ? उसके पीछे जो है मेटल ब्लॉक के पीछे देख लो तो हीटिंग कॉइल रहती है सर। बस हीटिंग कॉइल से वो ब्लॉक हीट होता है, कपड़े प्रेस होते हैं। इतना आसान था, पर इतना भी आसान नहीं था, क्योंकि आपको पता है कि भाई अगर हीटिंग कॉइल यहाँ डायरेक्टली लगा दी तो ये हीट तो पास करेगा ही, जिससे कपड़े प्रेस हो, मेटल ब्लॉक में हीट तो जाएगी ही, पर साथ साथ करंट भी तो कंडक्ट करेगा, क्योंकि जो चीज गुड कंडक्टर ऑफ हीट होती है maximum times it is good conductor of electricity also. तो हम नहीं चाहते कि कॉइल डायरेक्टली मेटल ब्लॉक की कांटेक्ट में रहे, इसलिए वो कॉइल को एक खास चीज पे लपेटा जाता है या फिर एक सेपरेशन की तरह यूज, सेपरेशन प्रोवाइड करना जरूरी है कॉइल और मेटल ब्लॉक को डायरेक्ट कांटेक्ट में आने देने से रोकने के लिए। And that separation between the coil and metal block के बीच में जो सेपरेशन होता है वो किस चीज का होता है? That is of mica. Mica की खूबी क्या है? Good conductor of heat, poor conductor of electricity. क्या बात है, करंट मतलब चटका तो जा सकता है, गर्मी का चटका पास करेगा, लेकिन बिजली का झटका पास नहीं करेगा।
तो माइका की ये खूबी है जो यहाँ पर काम आती है। अब देखो तुमने यहाँ पर जितने भी फॉर्मूलाज पढ़े हैं उसमें मतलब जो भी कंसेप्ट पढ़ा उसमें आखिरी जो बचा है वो पावर है। पावर नाइन में पढ़ा है, power is work per unit time. Power का फॉर्मूला सिंपल है, वर्क पर यूनिट टाइम, या फिर मैं ये भी लिख सकता हूं power is equal to energy per unit time. सही बात है, power is equal to energy per unit time, या फिर मैं ये भी लिख सकता हूं energy is equal to power into time, energy is equal to power into time. ठीक है, अच्छी बात है। सर पावर की यूनिट मेरे को याद है sir, one kilowatt is equal to thousand watt. Power की वैसे एसआई यूनिट जो है वो वाट है, ठीक है, ये इसकी कमर्शियल यूनिट्स है। One kilowatt is equal to thousand watt, one horse power is equal to seven forty six watt. अच्छी बात है, कमर्शियल यूनिट है, वो भी याद रखना जरूरी है, ठीक है। सो अब देखो power is equal to energy into time है, या हीट इंटू हीट है, power is equal to energy upon time है। तुमने हीट का तीन फॉर्मूला लिखा भी है, कौन सा कौन सा फॉर्मूला था हीट का? हीट का था आई स्क्वायर आर टी, हीट का था वी आई टी, और हीट का था V square T by R. तो मैं ये भी तो लिख सकता हूं power is equal to work upon time है या एनर्जी अपॉन टाइम है, हीट अपॉन टाइम लिख सकता हूं, लिख सकता हूं। तो something upon time, power is equal to something upon time, power is equal to something upon time. अब ये समथिंग में तीन फॉर्मूला डाल दो, कभी आ गया आई स्क्वायर आर टी, कभी आ गया वी स्क्वायर, कभी आ गया वी आई टी, कभी आ गया V square T by R. सही है। अब देखो सब में से टिट्टी कैंसिल हो जाएगा, टिट्टी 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 कैंसिल हो गया। Power is equal to I square R, ये एक रूप मिल गया पावर का। Power is equal to V I, ये दूसरा फॉर्मूला मिल गया। Power is equal to V square by R, ये तीसरा फॉर्मूला मिल गया। चैप्टर में कितने फॉर्मूलाज हो गए, कलेक्ट करते गए हैं कि नहीं है, बताओ भाई जल्दी से। कहाँ बताओगे, ऐसे बताओ, कमेंट नहीं करना, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा पावर का फॉर्मूलाज, ठीक है। तो भाई ठीक है, अच्छी बात है। अभी एक चीज और याद रखनी है, ये ये काफी न्यूमेरिकल में ये फॉर्मूला भी यूज होता है, energy is equal to power into time. तुमको अलग अलग डिवाइसेस दिए होंगे, कंपोनेंट्स दिए होंगे और उनका पावर दिया रहेगा, ये सौ वाट, पचास वाट, और कितने घंटे के लिए चले हैं वो भी रहेगा। तो उसको पावर इंटू टाइम करके टोटल एनर्जी कंजम्पशन भी निकाल सकते हो, और उससे फिर रेट दिया होगा कि दस रुपया पर यूनिट या पर किलो वाट आवर, तो वैसे सो वहां पर किलो वाट आवर का भी कंसेप्ट तुमको पता होना चाहिए, वन किलो वाट आवर, ठीक है। इसको यूनिट भी बोलते हैं, one unit. What is this? Commercial unit.
To measure electric energy. Electric energy meter जो electricity का बिल आता है, तुमने देखा होगा कि उसमें वो कितना यूनिट तुमने एनर्जी कंज्यूम किया उस पर डिपेंड करता है। तो पावर उसका है one kilowatt hour, kilowatt hour, ठीक है। तो एक किलोवाट आवर कितना अब एनर्जी है, कितना जूल होता है वो देखना जरूरी है। कन्वर्ट कर दो वाट में इसको, तो ये हो गया थाउजेंड वाट, और आवर को सेकंड में कर दो सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड, तो ये जो वाट सेकंड होता है वही तुम्हारा जूल होता है, ठीक है। तो कितना हो गया, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, और जीरो कितने हैं, तीन यहाँ पे, दो यहाँ पे, टेन रेज टू फाइव, या फिर three point six ten raise to six. So one kilowatt hour is equal to three point six ten raise to six joule. ये रहा तुम्हारा रिलेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सारे फॉर्मूलाज आपको ध्यान कर लेने हैं, हम यहाँ पे नोट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। पहले सारे सिंबल्स देख लो। ये नॉर्मल वायर है, ये वायर कहीं पे मान लो ये वायर है, इसमें एक और वायर आके जोड़ा गया है, तो ये वायर जॉइंट को ऐसे दिखाएंगे अपन। Cell, this is a battery, सारे सिंबल्स याद हैं अभी। एमीटर नॉर्मल दिखाना, ठीक है, ऐसे दिखाना, वो दो सर्कल बनाने की जरूरत नहीं है। और plus facing plus, minus facing minus, जो मैंने बताया था सेल का रूल वो। This is volt meter, ये गैल्वेनोमीटर है, ये इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है। This is resistance, ठीक है। ये ओपन स्विच है, ये क्लोज स्विच है। अच्छा, ये resistance, open switch, close switch में मैंने एक चीज और बताई थी। रेजिस्टेंस में मैंने क्या बताया था कि वेरिएबल रेजिस्टेंस जो होता है, वेरिएबल रेजिस्टेंस, उसमें क्या होता है कि तुम ऐसे दिखा सकते हो, या फिर है ना रियोस्टेट, रियो रेजिस्टेंस बॉक्स, तो ऐसे दिखा सकते हो या ऐसे दिखा सकते हो। अच्छा, स्विच का जो बता रहा हूँ, ओपन स्विच सर्किट में दिखा सकते हैं। ओपन स्विच जब करंट फ्लो नहीं करेगा, क्लोज स्विच जब करंट फ्लो कर रहा है। पर ये कौन सा की है, this is a कौन सा टाइप का स्विच है, ये टैप स्विच है, ठीक है, T A B tap switch है। एक और आता है प्लग की आता है, प्लग की, ठीक है, जो मैंने तुमको दिखाया था ये वाला, इस टाइप का भी रहता है, इस टाइप का भी होता है, ऐसा की लगाने वाला, इंसर्ट करने वाला, ठीक है, वो भी रखा वहां पे, ठीक है। प्लग की जो है उसको ओपन फॉर्म में ये है, this is open plug key, कोई करंट फ्लो नहीं करेगा ऐसे में, ऐसे में कोई करंट फ्लो नहीं करेगा। पर जब उसमें की इंसर्ट कर दोगे, ऐसे लगा दोगे, तो कॉन्टैक्ट पूरा हो गया, तो that is closed plug key. तो यहाँ पर करंट नहीं रहता ओपन वाले में, क्लोज वाले में करंट जो है वो चालू हो जाता है। ऑलराइट, और फाइनली सारे फॉर्मूलाज को अगर मेरे को इकट्ठा करने हो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, क्योंकि हमने शुरुआत कहाँ से, चार्ज से किया था, Q is equal to one. Line याद रखो, चार्ज के बाद करंट पढ़ा था, current is equal to charge by time. फिर हमने पढ़ा था क्या, potential difference, work done per unit charge. फिर हमारी कहानी बढ़ी थी फिर आगे potential difference, volt law, Ohm's law is V is equal to I R. उसके बाद रेजिस्टेंस इन रेजिस्टेंस का नॉर्मल फॉर्मूला याद है, R is equal to rho L by A.
रेजिस्टेंस से ही सीरीज का याद आ गया, R one, R two, R three series में डायरेक्ट ऐड होते हैं। पैरेलल वाले में one by R P reciprocal वाली कहानी याद रखनी है, ठीक है, सबके यूनिट्स पता होने बहुत जरूरी है। फिर हमने हीट पढ़ा, heat is equal to V Q से शुरुआत हुई, वी आई टी याद था, फिर उसके बाद आई स्क्वायर आर टी जो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बना था, और फिर V square T by R, और इसी से बना पावर का formula, power is equal to work by time या फिर एनर्जी बाय टाइम। एंड अगर इन कॉम्बिनेशंस के हिसाब से लिखें तो V I, I square R and V square by R, ठीक है। फिर और क्या याद रखना sir, energy, power equal to energy by time याद रहता है, कई बार energy is equal to power into time भूल जाते हैं लोग, तो ये सब बेसिक चीजें याद रखा करो, ठीक है। और आई थिंक हमने ये कर दिया। इसी के साथ आज के समाचार होते हैं समाप्त। Electricity चैप्टर के हमने जो कंसेप्ट्स है पूरी गहराई से समझी है, जहां पर दिक्कत आए थोड़ा पीछे जाके और फिर वापस से उसको एक बार देख लेना। इसके बाद टेक्स्ट बुक को फॉलो करना एक बार बहुत जरूरी है, वो कर लो, एंड दोज न्यूमेरिकल्स, ठीक है। कई बार ऐसे होगा when you solve the numerical concept double चमक जाएगा। Electricity के Electricity न्यूमेरिकल्स आप चेक कर सकते हो, ऑलरेडी बना हुआ है, ठीक है। And see you in the next session, till then bye bye. अगला चैप्टर कौन सा आ रहा है बताना, एंड यस हाफ ईयरली के लिए सभी को all the best, bye guys.
Download the app now.